Hello dear students, this is your SS ma'am. तो आप और मैं वापस आ गए हैं etoos इंडिया के चैनल पर। हम लोग स्कॉलर्स ई सीरीज पे काम कर रहे थे। हम बायोलॉजी में एक चैप्टर पढ़ चुके हैं which is the living world. आप लोगों को इससे रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स आई आप लोगों ने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करी है कि नहीं करी है? करी है ना? Very good. मैंने आप लोगों को बोला था, वहां पे वॉइस नोट भी भिजवाया था कि आपके पास जो भी डाउट्स हैं वो डाउट्स आप मुझसे वहां पे शेयर कर सकते हैं। पहली चीज। दूसरी चीज, लिविंग वर्ल्ड की डीपीपी सॉल्व करी कि नहीं करी? आए क्वेश्चंस हुए, क्वेश्चंस बने? और अगर क्वेश्चंस नहीं बने तो मेरा डीपीपी सोल्यूशन देखा कि नहीं देखा? देखा ना? वो चैप्टर पूरा कर लिया, अच्छे से याद कर लिया, कंठस्थ कर लिया? चलो बढ़िया है। अब हम शुरू करते हैं इसी सीरीज में एक दूसरा चैप्टर जिसका नाम है biological classification. इस चैप्टर को हम दो पार्ट्स में फिनिश करने वाले हैं। पहले पार्ट में हम 50%, 50-55% ऑफ द चैप्टर पढ़ेंगे, दूसरे पार्ट में हम रिमेनिंग पढ़ेंगे। शुरू करें? चलिए अब मैं आपको इस चैप्टर का एक बेसिक इंट्रोडक्शन देती हूँ कि ये चैप्टर क्या है और क्या करना चाहता है। ठीक है, चलो समझो। हमने लिविंग वर्ल्ड पढ़ा और उसके अंदर हमने देखा कि there are variety of organisms, है ना, मिलियंस में स्पीशीज हैं, 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीशीज हैं अभी इस अर्थ पे जिनको हम जानते हैं। तो अब साइंटिस्ट के दिमाग में क्या आया कि अगर मैं एक एक करके सबको अलग अलग स्टडी करने बैठूंगा तो तो बहुत दिक्कत हो जाएगी, दैट इज नॉट पॉसिबल। तो हम इनको ग्रुप्स में, कैटेगरीज में डिवाइड कर देंगे और फिर हम उसकी कैटेगोरिकल स्टडी करेंगे जो कि काफ़ी ज़्यादा आसान हो जाती है। और इसी स्टडी का एक बेसिक इंट्रोडक्शन आप लोगों को इस चैप्टर में मिलेगा, biological classification, यानी कि लिविंग ऑर्गेनिजम्स को हमने क्लासीफाई कर दिया। अब सुनने में तो लग रहा है ना कि कितना नया सा कॉन्सेप्ट है, कुछ सौ सवा सौ साल पहले कुछ साइंटिस्ट के दिमाग में आया होगा कि चलो चीज़ों को ऐसे डिवाइड करते हैं, लेकिन ये बात एकदम गलत है। अगर मैं बात करूं तो भैया बहुत साल पहले जब लोगों को साइंस की इंफॉर्मेशन नहीं थी तब भी उन्होंने चीज़ों को कैटेगराइज करके रखा था। एग्जाम्पल दूं, जैसे तुम्हें पता है कि कुछ पेड़ हैं जो कि फाइबर्स देते हैं, जैसे कि कॉटन और जूट, तो वो फाइबर यील्डिंग पेड़ हो गए। या कुछ पेड़ हैं जिनसे तुम्हें तेल मिलता है, जैसे कि मूंगफली, जैसे कि सनफ्लावर, जैसे कि मस्टर्ड, तो वो ऑयल यील्डिंग पेड़ हो गए। या फिर कुछ ऐसे होते हैं पेड़ जिनको हम अनाज की तरह यूज़ करते हैं, जैसे कि चावल हो गया, जैसे कि आपका गेहूं हो गया, जौ हो गया, बाजरा हो गया, ये सब चीजें हो गई। तो यानी कि पहले के टाइम पर भी क्लासिफिकेशंस हो रहे थे, पर वो क्लासिफिकेशन थे प्रैक्टिकल बेसिस पे कि जो काम का है, जितना हमारी ज़रूरत के अकॉर्डिंग हमने क्लासीफाई कर दिया। हम हाई लेवल पर नहीं सोच रहे थे, हम सारे ऑर्गेनिजम्स को कंसिडर नहीं कर रहे थे। उसके बाद में एक साइंटिस्ट आए एरिस्टोटल, जिन्होंने सबसे पहले क्लासिफिकेशन करना शुरू किया। कैसे किया एरिस्टोटल ने क्लासिफिकेशन? उसने पेड़ों को देखा और पेड़ों को तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, herbs, shrubs and trees. Herbs कौन से पेड़ होते हैं? ऐसे पेड़ जिनकी स्टेम बहुत पतली होती है, काफ़ी छोटी सी स्टेम होती है, वीक स्टेम होती है, बहुत ज़्यादा हाइट के ये पेड़ नहीं होते, हर्ब्स हो गए। श्रब्स में वुडी स्टेम आ जाती है, उससे comparatively thicker and stronger stem है। और सबसे बड़े हो जाते हैं ट्रीज, जो कि बहुत लंबे पेड़ होते हैं, जिनका बहुत ही मोटा तना या वुडी स्टेम होता है। तो यानी कि ये पहले ऑर्गेन, पहले ऑर्गेनिज्म कह रही हूँ, पहले साइंटिस्ट थे जिन्होंने क्लासिफिकेशन किया एक ऑर्गेनिज्म को देखकर उसको स्टडी करके, और ये कुछ नया चीज थी। क्लियर हुई ये बात? एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन मैंने आपको दिया, आगे बताती हूँ। एरिस्टोटल ने सिर्फ प्लांट्स के बारे में बात नहीं करी, उन्होंने एनिमल्स के बारे में भी बात करी। और उन्होंने कहा कि एनिमल को काट के देखो, काट के मत देखो, बस ये देख लो कि उसमें लाल रंग का खून है कि नहीं है। अगर रेड ब्लड है तो वो रेड ब्लडेड एनिमल हो गए, और तुमने किसी जानवर को काटा और उसके अंदर से लाल रंग का खून नहीं निकला तो वो नॉन रेड ब्लडेड हो गए। यहाँ पर एरिस्टोटल एक पहले साइंटिस्ट आए जिन्होंने क्लासिफिकेशन करना शुरू किया और उसके बाद तो कहानी चलती चली गई। ये क्या कहानी है, कैसी कहानी है, क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, बस इसी की पूरी स्टडी हम इस चैप्टर में करेंगे। हम देखेंगे कि कैसे एरिस्टोटल ने बेसिक डिवीजन किया जो मैंने आपको बताया, फिर आएंगे एक साइंटिस्ट कार्लस लीनियस, फिर अर्नस्ट हैकल आएंगे, फिर कोपलैंड आएंगे, फिर उसके बाद में आर एच विटाकर आ जाएंगे जो कि सबसे फेमस साइंटिस्ट हैं, जिन्होंने एक क्लासिफिकेशन सिस्टम दिया, फाइव Kingdom classification. अगर तुम लोग क्लास नाइन्थ में कोरोना से पीड़ित होकर डाइवर्सिटी नहीं पढ़े हो तो तो बहुत बुरी बात है, लेकिन अगर आपने थोड़ा भी डाइवर्सिटी पढ़ा है, थोड़ा भी उसका इंट्रोडक्शन आपको पता है, तो आपने पांच किंगडम्स के नाम सुने होंगे और उसी की स्टडी हम इस चैप्टर में करने वाले हैं। जिन्होंने नहीं सुना वो टेंशन मत ले, हम, मैं एकदम ग्राउंड जीरो से ही पढ़ाने वाली हूँ तुम लोगों को, तो तुम्हें चीजें क्लैरिटी, क्लैरिटी से समझ में आएंगी।
चलिए शुरू करें। ये one of the most interesting chapter है। मुझे पढ़ने में भी बहुत मजा आता था जब मैंने अपने टाइम पे पढ़ा था, और पढ़ाने में भी मुझे बहुत मजा आता है। तो आई होप कि तुम लोगों को भी चैप्टर पढ़ने में बहुत मजा आए। जिन्होंने class 11th में पढ़ लिया था, क्लास 12th में आए हैं और भूल चुके हैं, वो भी इस वीडियो को देख सकते हैं, उन्हें इसमें भी फायदा मिलने वाला है। और जो class 11th में ही पढ़ रहे हैं उनके लिए तो बढ़िया है ही। सब लोग क्विक रिवीजन तो इस चैप्टर से कर ही सकते हैं ताकि ये अच्छे से आपको याद हो जाए। वन और टू क्वेश्चंस यहाँ से आने के चांसेस हैं। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने आपको एरिस्टोटल के बारे में बताया। एरिस्टोटल, पता है एरिस्टोटल को हम फादर ऑफ बायोलॉजी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Father of biology. मैंने पता है कैसे याद किया था? एरिस्टोटल, टोटल, टोटल, तो टोटल बायोलॉजी के फादर हैं ये एरिस्टोटल। ठीक है, चलो देखो आगे। इन्होंने प्लांट्स का भी क्लासिफिकेशन किया, प्लांट्स क्लासिफिकेशन भी किया और एनिमल्स का भी क्लासिफिकेशन किया। ठीक है, प्लांट्स में मैंने आपको क्या बताया, क्लासिफाई करके क्या नाम रख दिया इन्होंने? Tree, herbs and shrubs. Tree, herbs, shrubs, okay, या हर्ब, श्रब्स, ट्रीज, कुछ भी बोल दो। एनिमल की बात करें तो एनिमल का क्या कर दिया इन्होंने कि भैया लाल खून आ रहा है तो रेड ब्लडेड, और लाल रंग नहीं है तो नॉन रेड ब्लडेड। ये था सबसे पहला क्लासिफिकेशन एरिस्टोटल का। उसके बाद कुछ अलग-अलग साइंटिस्ट आए, जैसे कि एक थे थियोफ्रास्टस। थियोफ्रास्टस ने पेड़ों को ही डिवाइड किया एनुअल, बाइनियल, पेरेनियल शब्दों में। अगर एक सीजन में ग्रो कर रहा है या वन ग्रोइंग सीजन है पूरे साल में तो एनुअल, अगर दो हैं या दो सालों में इसका लाइफ साइकिल कंप्लीट हो रही है तो बाइनियल, और कई सालों तक चलती जा रही है तो पेरेनियल हो जाएगा। वो मैं आप लोगों को अभी नहीं बता रही हूँ, that is not important, पर हाँ इसका नाम हम एक चैप्टर में ज़रूर पढ़ेंगे जो कि आगे जाके प्लांट फिजियोलॉजी में आएगा, जिसका नाम है प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। उसके अंदर मैं एक प्रोसेस पढ़ाऊंगी आप लोगों को ब्रीडिंग से रिलेटेड, ठीक है, वहां पर इनका नाम जरूर आएगा। चलिए एरिस्टोटल देखा हमने, ओके चलो भैया आगे बढ़ते हैं।
हम बात करते हैं आगे, उसके आगे फिर क्या हुआ हिस्ट्री में, एरिस्टोटल आ गए। एरिस्टोटल के बाद में एक बहुत फेमस साइंटिस्ट आए जिनका नाम था कार्लस लीनियस। क्या नाम था साइंटिस्ट का? कार्लस लीनियस। कहाँ सुना है? सुना सुना तो लग रहा है। कहाँ पे सुना था भाई? दो दिन पहले की क्लास में सुना था हमने, जब हमने लिविंग वर्ल्ड पढ़ा था तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर भी कार्लस लीनियस का ही दिया हुआ है। और उसके बाद कार्लस लीनियस ने डिवीजन कर दिया। उसने बोला कि भैया इस पृथ्वी पर दो ही प्रकार के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं। क्या बोला इन्होंने कि इस पृथ्वी पर दो ही पक-, प्रकार के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं। एक का नाम इन्होंने रख दिया प्लांट, एक का नाम हम रख देंगे प्लांट और दूसरे का नाम हम रख देंगे एनिमल। और किसके बेसिस पर इन्होंने बोला कि ये प्लांट है और ये एनिमल है? इनका बेसिस सिर्फ एक था, प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल। तो टू Kingdom क्लासिफिकेशन का अगर कोई मुझसे बेसिस पूछ ले तो उसका बेसिस है सेल वॉल। अगर सेल वॉल प्रेजेंट है तो प्लांट हो जाएगा और सेल वॉल एब्सेंट है तो उसका नाम एनिमल हम रख देंगे। क्या बोला मैंने? सेल वॉल प्रेजेंट है तो प्लांट्स और सेल वॉल एब्सेंट है तो एनिमल्स। और सुनो गजब की बात, पूरी दुनिया ने इनकी बात कई सालों तक मानी, मतलब 100, 150, 200 सालों तक किसी ने इनकी बात पर कोई शक नहीं किया। सबने बोला कि ये एकदम सही बात कह रहे हैं, इस पृथ्वी पर दो ही प्रकार के ऑर्गेनिजम्स पाए जाते हैं, या तो सेल वॉल होगी तो प्लांट, सेल वॉल नहीं होगी तो एनिमल। तुम्हें क्या लगता है कि क्या ये सही क्लासिफिकेशन है? हाँ, उस टाइम की अगर मैं बात करूं, कार्लस लीनियस के टाइम की या उसकी समझ की बात करूं, यानी कि 1700 के आसपास की अगर मैं बात करूं, तो उस टाइम पर कार्लस लीनियस की बात एकदम सही थी, क्योंकि उसने इतना ही सोचा समझा था, उसे इतना ही आइडिया था। लेकिन धीरे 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 लोगों के सोचने की क्षमताएं बदलती गई, हमारी एडवांसमेंट होती गई, हमें ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों के बारे में पता चलने लग गया। और जब ऐसा हुआ तो इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में हमें कुछ कमियां दिखने लग गई। कुछ नहीं, कई सारी कमियां दिखने लग गई। जरा सोचो क्या-क्या कमियां हो सकती हैं। मैं सिंपल सा एग्जाम्पल देती हूँ। बैक्टीरिया में भी सेल वॉल होती है और एक एल्गी में भी सेल वॉल होती है और एक आम के पेड़ की सेल्स में भी सेल वॉल होती है। क्या इन सबको एक कैटेगरी में रखना जस्टिफाइड है कि नहीं है? अब तुम तो कह रहे हो सेल वॉल मौजूद है, कार्लस लीनियस कह रहा है सेल वॉल मौजूद है, तो ये सब तो प्लांट की कैटेगरी में आ जाएंगे। पर हमारे दिमाग में तो ये क्वेश्चन आएगा ना कि बैक्टीरिया तो प्रोकैरियोट है, लेकिन आम का पेड़ यूकैरियोट है, बैक्टीरिया यूनिसेल्यूलर है, आम का पेड़ मल्टी सेल्यूलर है, तुम कैसे इनको एक कैटेगरी में रखते जा रहे हो बताओ?
प्रॉब्लम। ये इसकी डीमेरिट थी, ये इसका डिसएडवांटेज था, ये इसका नुकसान था। और सुनो जरा मेरी बात और समझो, फंगस यूकैरियोट है, एल्गी यूकैरियोट है, चलो दोनों के दोनों यूकैरियोट हैं, दोनों के अंदर सेल वॉल मौजूद है, पर भैया फंगस में काइटिन की सेल वॉल है, एल्गी में या बाकी पेड़ों में सेल्यूलोज की सेल वॉल है, तुम कैसे दोनों को एक साथ रख सकते हो? दूसरी चीज, फंगस में हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है, वो सेप्रोफिटिक है, वो डेड और डिकेइंग फूड को एब्जॉर्ब करने का काम करता है। लेकिन अगर मैं नॉर्मल पेड़ों की बात करूं, दूसरे पेड़ों की बात करूं, तो वो तो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है, अपना खाना खुद बनाते हैं, प्रोड्यूसर हैं। आप कैसे इन दोनों को साथ में रख सकते हैं? और ये इसका डीमेरिट है, ये इसका नुकसान है। क्या क्या बोला मैंने कि कार्लस लीनियस ने पूरी दुनिया को ये बोल दिया कि देखो दो ही प्रकार के ऑर्गेनिज्म इस पृथ्वी पे पाए जाएँगे, सेल वॉल है तो प्लांट, सेल वॉल नहीं है तो एनिमल। और कई सालों तक लोगों ने उनकी बात एकदम सही मानी, लेकिन धीरे-धीरे जब हम और ज़्यादा चीज़ें समझने लगे, पहचानने लगे, तो हमारे दिमाग में कुछ कन्फ्यूजन्स आए। हमें लगा कि इनकी बातें हंड्रेड परसेंट सही नहीं हैं, ये दो क्लासिफिकेशन सिस्टम अच्छे नहीं हैं, इनको हमें चेंज करना चाहिए। तो चेंजेस क्या हुए बाद में देखेंगे, पहले हम इसकी कमियाँ देखते हैं, डीमेरिट्स देखते हैं। ठीक है, सबसे पहली डीमेरिट मैं आप लोगों को बताती हूं इसकी क्या है। तो सबसे पहली डीमेरिट क्या आई कि इन्होंने कुछ डिफरेंशिएशन नहीं किया, no differentiation, no differentiation between prokaryote and eukaryote. Prokaryote और यूकैरियोट के बीच में कोई डिफरेंशिएशन नहीं था, किसी को नहीं पता था कि ये क्या होते हैं, जबकि कायदे से इन दोनों का सेल्यूलर स्ट्रक्चर एक दूसरे से बहुत अलग है, जमीन आसमान का अलग है, इनको अलग-अलग करना चाहिए था। दूसरा नुकसान इसका क्या है? No differentiation between unicellular and multicellular organism. Unicellular और मल्टीसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स के अंदर भी कोई डिफरेंसेस इन्होंने क्रिएट नहीं करे, कोई डिफरेंशिएशन इन्होंने नहीं देखा। दूसरा नुकसान देखा। तीसरा देखो, no differentiation between autotrophs and heterotrophs.
ऑटोट्रॉफ्स और हेटेरोट्रॉफ्स के बीच में भी कोई फर्क नहीं था। अभी अभी मैंने बताया फंगस हेटेरोट्रॉफ है, प्लांट ऑटोट्रॉफ है, लेकिन फिर भी दोनों को उठाकर एक ही कैटेगरी में रख दिया क्योंकि उसमें सेल वॉल मौजूद थी, बस इसीलिए। आगे सुनो, ठीक है ठीक है, सेल वॉल मौजूद थी तो तुमने सोचा कि हम इसको एक कैटेगरी में रख दें, लेकिन फंगस की सेल वॉल काइटिन की बनी है और प्लांट की सेल वॉल सेल्यूलोज की बनी है, तो फंगस और प्लांट कितने अलग हैं, दोनों का मोड ऑफ न्यूट्रिशन एकदम अलग है, दोनों के सेल वॉल का कॉम्पोजिशन अलग है, लेकिन फिर भी इसको एक ही कैटेगरी में रखा गया। तो इसमें इन्होंने बोला कि फंग, चौथा बता रही हूं मैं, fungus and plants were placed, were placed in same kingdom, इनको हमने सेम Kingdom में प्लेस किया। In spite of the fact, in spite of the fact, in spite of the fact कि इनमें सेल वॉल कॉम्पोजिशन वेरी करता है, that their cell wall composition varies, cell wall composition vary करता है। ठीक है, चलिए एक और बताती हूँ, एक और डिफरेंस आप लोगों के साथ में डिस्कस करती हूँ। एक ऑर्गेनिज्म है जिसका नाम है यूग्लीना। यूग्लीना को connecting link between plants and animals बोला जाता है। हम लोग आज ही की क्लास में उसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। मैं बस एक बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको दे रही हूँ कि अगर मैं यूग्लीना की बात करूँ तो उसमें सेल वॉल नहीं है, तो एनिमल में रखना चाहिए था, पर ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है, प्लांट जैसा, प्लांट जैसे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स हैं, प्लांट जैसा क्लोरोप्लास्ट मौजूद है उसके अंदर, तो तुम उसे किसके अंदर रखोगे पता नहीं, उसका एड्रेस ही फिक्स नहीं है बेचारे का। तो इसीलिए इसका एक और डीमेरिट हो जाता है, position of Euglena is not fixed, position of Euglena is not fixed. और ये सब के सब डीमेरिट्स हैं टू Kingdom क्लासिफिकेशन के। एम आई क्लियर? ये बात समझ में आई? तो सबसे पहला आया टू Kingdom क्लासिफिकेशन जो कि कार्लस लीनियस ने दिया। उन्होंने बोला कि प्लांट और एनिमल, सेल वॉल है तो प्लांट, सेल वॉल नहीं है तो एनिमल। फिर हमने देखा उसके नुकसान क्या हैं। आगे बढ़ते हैं, अब हम थ्री Kingdom क्लासिफिकेशन को समझते हैं कि ये क्या है, कौन है, क्या बात कर रहा है, जरा समझो।
अब देखो, एक एग्जाम्पल के हेल्प से मैं तुम्हें बताती हूँ। सपोज हमने एक ऑफलाइन बैच चालू किया है, यही स्कॉलर्स को हमने ऑफलाइन में पढ़ाना चालू किया है, और हमने क्या किया उस टाइम पे दो ग्रुप्स बना दिए, दो क्लासेस बना दिए, दो सेक्शंस बना दिए। एक सेक्शन में आ गए थे 80-90 बच्चे, एक सेक्शन में 110 बच्चे थे। हमने उन्हें पढ़ाना शुरू किया। धीरे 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 ये कोर्स फेमस होता गया, तुम सबको इसके बारे में पता चलता गया, बहुत सारे बच्चे ऑनलाइन में एनरोल होते गए और बढ़ते बढ़ते एक क्लास के अंदर पहुंच गए 420 बच्चे और एक के अंदर पहुंच गए पौने चार सौ बच्चे। ठीक है, क्या मुझे बताओ कि मैं अगर पढ़ाने जाऊंगी तो क्या मैं ढंग से बता पाऊंगी? क्या मैं तुम्हें ढंग से पढ़ा पाऊंगी? नहीं पढ़ा पाऊंगी ना, ना मैं पढ़ा पाऊंगी ना तुम पढ़ पाओगे। तुम्हारे साथ भी इनजस्टिस, मेरे साथ भी इनजस्टिस। ठीक है भैया, तो अब क्या करें? प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन निकालेंगे? प्रॉब्लम का क्या सोल्यूशन है कि दो सेक्शंस हैं, ऐसा करो ना तीसरा सेक्शन बना दो। यही हो गया ना सोल्यूशन कि भैया इतने बच्चे हो गए हैं, ऐसा करिए आप 3 या 4 सेक्शंस बना दीजिए और उसके अंदर बच्चों को पढ़ाइए, राइट। अब सुनिए, यही हुआ हिस्ट्री में भी। अर्नस्ट हैकल एक साइंटिस्ट आए, उन्होंने भी यही किया। उन्होंने बोला कि देखो भैया, जब कार्लस लीनियस ने टू Kingdom CLASSIFICATION दिया था उस टाइम पर हमें इतने ऑर्गेनिजम्स के बारे में नहीं पता था, लेकिन जैसे जैसे हमें इनके बारे में पता चलता जा रहा है, इन दोनों ग्रुप्स पर बर्डन बढ़ता चला जा रहा है और इसके कारण अब हम इसको प्रॉपरली स्टडी नहीं कर पा रहे हैं। यानी कि हमारा मोटिव क्या था क्लासीफाई करने का, इजी स्टडी करना, और वही मोटिव यहाँ पर पूरा नहीं हो रहा है। तो इसीलिए भाइयों और बहनों ऐसा करते हैं कि एक नया ग्रुप बना देते हैं। पहले तो लोग डर गए क्योंकि लोगों को तो समझ ही नहीं आया। उन्होंने बोला प्लांट होते हैं, एनिमल होते हैं, तीसरा कौन आएगा? अर्नस्ट हैकल ने बोला टेंशन मत लो, मैं तुम्हें बताऊंगा कि तीसरा कौन आएगा। पर पता है क्या हुआ, समझो वापस से उसी एग्जाम्पल पे आते हैं। हम क्लास में पहुंचे, मैनेजमेंट ने डिसाइड किया कि हाँ भैया 3 सेक्शंस हम बनाएंगे, लेकिन हमने बोला कि जिन बच्चों के 720 में से 700 प्लस नंबर हैं, सिर्फ उन्हीं को नया सेक्शन में देंगे। यानी कि ए सेक्शन था उसमें 2-3 बच्चे होंगे, दूसरे में 3 या 4 बच्चे हो जाएंगे बस। तो हम बस इन्हीं 4 या 5 बच्चों को मिला के नया सेक्शन बना देंगे। क्या प्रॉब्लम सॉल्व हुई? क्या प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकला? उन क्लासेस में तो अभी भी भीड़ ही है ना। बस यही काम अर्नस्ट हैकल ने किया। अर्नस्ट हैकल ने दिया 3 Kingdom CLASSIFICATION सिस्टम। उसने बोला कि या तो ऑर्गेनिज्म प्लांट्स और एनिमल्स की ही कैटेगरी में नहीं रहेंगे, हम इनकी एक नई कैटेगरी बनाने वाले हैं। हाँ, उसने क्या बोला कि इन दोनों के अंदर से ऑर्गेनिजम्स को उठाओ और उठाकर एक नई कैटेगरी में डाल दो जिसका नाम है प्रोटिस्टा। नाम क्या है? प्रोटिस्टा। अब किसको उठा के इसके अंदर डालो? उसने बोला सिर्फ और सिर्फ यूनिसेल्यूलर, यूनिसेल्यूलर यूकैरियोट्स को इसके अंदर डालो और किसी को मत डालो। वही मैंने कहा ना कि सिर्फ 700 प्लस नंबर वाले कुछ बच्चों को ही इस कैटेगरी में डालो और किसी को उसने डाला नहीं। तो इन ग्रुप्स की प्रॉब्लम तो सॉल्व नहीं हुई, लेकिन पूरी दुनिया में एक चिंगारी लग गई। पूरी दुनिया कहने लगी कि अच्छा हम ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई अलग-अलग भी कर सकते हैं, सिर्फ पा-, प्लांट और एनिमल नहीं, कुछ और भी हो सकता है। और फिर तो बस रेल लग गई, सब अपने अपने क्लासिफिकेशन सिस्टम देने लगे। अब यहाँ पे आपको क्या देखना है कि प्रोटिस्टा Kingdom किसने दिया था? It was given by Ernst Haeckel. Ernst Haeckel, ठीक है। फिर आया नेक्स्ट क्लासिफिकेशन सिस्टम जिसका नाम है फोर Kingdom, जो कि एक साइंटिस्ट ने दिया जिनका नाम था Copeland. It was given by Copeland. Clear? इन्होंने क्या बोला? इन्होंने बोला कि अच्छा तुम ही कह रहे हो ना कि प्लांट्स और एनिमल्स में से प्रोटिस्टा बनाओगे। ये तो अर्नस्ट हैकल नहीं बोला। प्लांट्स और एनिमल्स में से मिलकर हमारे पास Kingdom प्रोटिस्टा आ गया था। कोपलैंड ने देखा कि प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स अलग हैं, वो बाकी सबसे एकदम अलग हैं, तो उसने यहां से निकालकर एक नया Kingdom बना दिया, Kingdom मोनेरा। और उस Kingdom मोनेरा के अंदर उसने डाले कौन से ऑर्गेनिजम्स? Prokaryotic organisms. Prokaryotic organisms इसके अंदर उन्होंने पुट कर दिए। सुनो ध्यान से, फिर से क्या हुआ? टू Kingdom classification Carolus Linnaeus ने दिया था प्लांट्स और एनिमल्स। फिर अर्नस्ट हैकल आए, उन्होंने एक प्रॉब्लम पॉइंट आउट करी कि इन दोनों किंगडम्स पे बहुत ज्यादा बोझ हो गया है, अब आप इनमें से ऑर्गेनिजम्स को निकाल के नए नए किंगडम्स बनाएं। और उन्होंने ही इसकी शुरुआत करी। सबसे पहले उन्होंने दिया थ्री Kingdom classification, जिसमें प्लांट्स और एनिमल्स के साथ में तीसरा Kingdom आया Kingdom प्रोटिस्टा का। फिर आए एक साइंटिस्ट कोपलैंड, जिन्होंने फोर Kingdom classification दिया, प्लांट्स, एनिमल्स, प्रोटिस्टा पहले से थे, उन्होंने दिया चौथा which is Monera. Four Kingdom classification system. इतना क्लियर हुआ? ये सारी बातें तुम्हें समझ में आई? ठीक है, आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए, ये तो जो एग्जिस्टिंग क्लासिफिकेशन सिस्टम थे उन्हीं के अंदर कुछ चेंजेस हो रहे थे। फिर एक साइंटिस्ट आए आर एच विटाकर। अगर आप देखेंगे तो थ्री Kingdom और फोर Kingdom ये दोनों नाम एनसीईआरटी में नहीं है, टू है और फिर सीधा फाइव है। पर मैंने सोचा कि तुम्हें बताऊं तो हिस्ट्री में हुआ क्या, इसीलिए ये पूरी बात बताई है। चलिए अब आया फाइव Kingdom क्लासिफिकेशन सिस्टम, जो कि एक साइंटिस्ट ने दिया था जिनका नाम था आर एच विटाकर। बहुत ही गजब के ये साइंटिस्ट थे। इन्होंने इस क्लासिफिकेशन सिस्टम में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। ये इन्होंने 1969 में दिया था। ये ईयर इंपॉर्टेंट है क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर गिवन है, ठीक है। अब देखो जरा, आर एच विटाकर ने पूरे ऑर्गेनिजम्स को पांच किंगडम्स में डिवाइड किया। कौन-कौन से किंगडम्स? सबसे पहले Kingdom का नाम आया Kingdom Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia. क्या क्या नाम आया? Kingdom Monera, Kingdom Protista, उसके बाद में Kingdom फंजाई, फिर आ गया Kingdom Plantae and then Kingdom Animalia. ये पांच Kingdom में आर एच विटाकर ने क्लासिफिकेशन किया। अब तुम बोलोगे कि इतना स्पेशल क्या है फिर, क्योंकि टू, थ्री, फोर, फाइव सेम ही तो कहानी चलती जा रही है। किसी ने टू Kingdom दिया, किसी ने थ्री, किसी ने फोर, किसी ने फाइव। नहीं, आर एच विटाकर अलग थे। आर एच विटाकर को इन सब में से मैं थोड़ा सा ज्यादा अक्लमंद साइंटिस्ट मानूंगी। क्यों मानूंगी समझो, क्योंकि इन्होंने बोला, इन्होंने क्या किया देखो, टू Kingdom से निकाल के तीसरा बना दिया, इन्होंने थ्री था एक में से निकाल के चौथा बना दिया। इन्होंने कहा नहीं, मैं मेरे क्राइटेरिया अप्लाई करूंगा, मुझे नहीं मतलब है कि अभी तक आप लोगों ने दुनिया में किस तरीके से क्लासिफिकेशंस किए हैं, मैं मेरा क्राइटेरिया अप्लाई करूंगा और उसी के बाद में अकॉर्डिंगली मैं पूरे यूनि-, मैं पूरे ऑर्गेनिजम्स को, लिविंग वर्ल्ड को क्लासिफाई करूंगा। ये इनकी सबसे स्पेशल बात थी कि इसने अपने क्राइटेरिया खुद चूज करे। तो इन्होंने कौन-कौन से क्राइटेरिया चूज करे थे हम उसको देखते हैं। Criteria chosen by R H Whittaker. सबसे पहला था सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन। सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन शब्द का मतलब है कि कैसी सेल है। सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन का मतलब है कि सेल कैसी है, प्रोकैरियोट है कि यूकैरियोट है, पहला क्राइटेरिया। दूसरा क्राइटेरिया जो इन्होंने यूज किया वो था बॉडी ऑर्गेनाइजेशन। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, इसका क्या मतलब हो गया? इसका मतलब ये हुआ कि बॉडी यूनिसेल्यूलर है कि multicellular, body organisation. Third criteria मैं आप लोगों को बताती हूं। तीसरा क्राइटेरिया इन्होंने यूज किया मोड ऑफ न्यूट्रिशन, खाना कैसा बनाते हैं, खाना कैसा खाते हैं, ये था तीसरा क्राइटेरिया। फोर्थ क्राइटेरिया था रिप्रोडक्शन मोड, या I would say सिर्फ रिप्रोडक्शन लिख रही हूं मैं, रिप्रोडक्शन इन्होंने कैसे किया है उसके बेसिस पर भी ऑर्गेनिजम्स को क्लासिफाई किया। And last but not the least phylogeny. Phylogeny ये शब्द हो सकता है आपने नई, नया सुना हो या पहली बार सुना हो। फाइलोजेनी शब्द का मतलब होता है बेटा एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप, यानी कि बिल्ली शेर की मासी है, बंदर तुम्हारे पूर्वज हैं, जो कि थोड़ी गलत बात है, बाद में पता चलेगा क्लास ट्वेल्थ में कैसे। लेकिन मोर और लेस अगर मैं बात करूं तो एवोल्यूशन के बारे में बात हो, एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स के बारे में अगर हम डिस्कस करें तो हम उसे फाइलोजेनी कहते हैं। तो फाइलोजेनी या फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप्स का मतलब होता है एवोल्यूशनरी रिलेशनशिप्स। क्या होता है? Evolutionary relationships. Am I clear? तो ये आदमी क्यों स्पेशल है, क्यों इसका फाइव Kingdom CLASSIFICATION इतना इंपॉर्टेंट है? क्योंकि इसने एग्जिस्टिंग चीजों को एक्सेप्ट नहीं किया, इसने बोला मैं मेरे क्राइटेरिया अप्लाई करूंगा और उसी के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन करूंगा। क्लियर हुआ? चलिए अब हम आर एच विटाकर का फाइव Kingdom CLASSIFICATION देखते हैं। तो इन्होंने क्या किया, मैं बता रही हूँ ना, इन्होंने इसी ऑर्डर में अपने सीक्वेंसेस को यूज किया। ये जो तीन ऑर्डर हैं they are very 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 important. सबसे पहले इन्होंने एक ऑर्गेनिज्म लिया, पूरे सारे ऑर्गेनिजम्स लिए, और इन्होंने अपना पहला क्राइटेरिया अप्लाई किया which was cell structure. Cell structure मतलब सेल कैसी है, प्रोकैरियोटिक सेल है कि यूकैरियोटिक सेल। तो मैं क्या बोल रही हूं, इन्होंने लिविंग ऑर्गेनिजम्स लिए, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स थे उनके ऊपर अपना पहला क्राइटेरिया अप्लाई किया जो कि था सेल स्ट्रक्चर। ये इनका क्राइटेरिया नंबर वन है। और जैसे ही इन्होंने ये लगाया, इनको पता चला कि सेल्स दो तरीके की होती हैं, वो या तो प्रोकैरियोटिक होती हैं या फिर वो सेल्स यूकैरियोटिक होती हैं, राइट। तो क्या बोला मैंने, इनको क्या पता चला कि सेल्स या तो प्रोकैरियोटिक होंगी या फिर वो यूकैरियोटिक होंगी। अगर प्रोकैरियोटिक सेल है तो वो सारी सेल्स को उठाकर इन्होंने एक Kingdom में डाल दिया जिसका नाम है Kingdom मोनेरा, और ये लो आ गया हमारा मोनेरा Kingdom, फर्स्ट Kingdom. फिर जो यूकैरियोटिक सेल थी उस पर इन्होंने दूसरा क्राइटेरिया अप्लाई किया। इनका दूसरा क्राइटेरिया था बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि बॉडी कैसी है, यूनिसेल्यूलर है कि मल्टी सेल्यूलर है। अगेन इनको दो कैटेगरीज देखने को मिली, या तो ऑर्गेनिज्म यूनिसेल्यूलर हो सकता है या मल्टी सेल्यूलर हो सकता है। तो क्या बोल रही हूं मैं कि इन्हें क्या देखने को मिला कि ऑर्गेनिज्म या तो यूनिसेल्यूलर हो सकता है या मल्टी सेल्यूलर हो सकता है। आप देखें जरा, अगर मैं यूनिसेल्यूलर की बात करूं तो यूकैरियोटिक यूनिसेल्यूलर, इन्होंने उसका नाम रख दिया दूसरा Kingdom which is protista. Protista नाम रख दिया अपने अगले Kingdom का। अगर वो मल्टी सेल्यूलर था तो इन्होंने अप्लाई किया अपना क्राइटेरिया नंबर तीन जो कि है mode of nutrition. Mode of nutrition इन्होंने अपना थर्ड क्राइटेरिया अप्लाई किया। फिर इन्होंने क्या देखा कि अच्छा कितने मोड ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं, जरा सोचिए, बताइए मुझे। दो होते हैं, ऑटोट्रॉफ्स और हेटेरोट्रॉफ्स। ठीक है, दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन हमें देखने को मिलते हैं, एक हो जाता है ऑटोट्रॉफ और दूसरा हो जाता है हेटेरोट्रॉफ। तो मैं तीसरा क्या लेकर आ रही हूं, देखो मैं क्या कर रही हूं, जरा देखो पर जरा तुम्हें समझ में आ रहा है तो बताओ मुझे। तो मैंने बोला मोड ऑफ न्यूट्रिशन या तो ऑटोट्रॉफ होगा या फिर हेटेरोट्रॉफ होगा, राइट, हेटेरोट्रॉफ होगा। अगर मोड ऑफ न्यूट्रिशन ऑटोट्रॉफ है तो इसका एक सीधा नाम रखो which is Plantae, और ये हमारा एक और क्लासिफिकेशन Kingdom आ गया।
अगर हेटेरोट्रॉफ है तो दो पॉसिबिलिटी है, या तो Kingdom फंजाई हो सकता है या Kingdom एनिमेलिया हो सकता है। तो बात आई कि फंजाई और एनिमेलिया को एक ही कैटेगरी में क्यों नहीं रख दिया? क्यों नहीं रखा इसने फंजाई और एनिमेलिया को एक ही कैटेगरी में? देखो, मैं मानती हूं कि बहुत ही अकलमंद, गजब और महान साइंटिस्ट थे आर एच विटाकर। इन्होंने पहली बात तो अपने अलग क्राइटेरिया लगाए, उसके बेसिस पे क्लासिफाई करना शुरू किया, पहली चीज। दूसरी चीज, इन्होंने नाम वही यूज करे जो हमने आज तक सुन रखे थे। इन्होंने, क्योंकि अगर ये प्लांट और एनिमल जैसे नाम हटा देते तो लोग इनके मॉडल को, इनके क्लासिफिकेशन सिस्टम को एक्सेप्ट नहीं करते। तो ये बहुत अकलमंद थे, इन्होंने नाम उन्हीं किंगडम्स के यूज करे जो पहले से फेमस थे। नेक्स्ट, अगर मैं फंगस की बात करूं तो फंगस को पूरी दुनिया आज तक प्लांट मानती आई थी और एकदम से ये आदमी इसको उठाकर एनिमल में रख देता, ये बोल के कि दोनों हेटेरोट्रॉफ हैं, तो तो दंगा हो जाता भाई, लोग एक्सेप्ट करने से मना कर देते। तो इसीलिए इसने अक्ल लगाई और इसने हेटेरोट्रॉफ के दो अलग-अलग किंगडम्स बना दिए, एक प्लांट, प्लांट तो ऑटोट्रॉफ हो गया, एक फंजाई और एक एनिमेलिया। तो लोगों को अब उसे जस्टिफाई भी तो करना था, अपने अपने एक्शंस का जवाब आपको खुद देना पड़ता है। अब जो भी करेंगे आपको अपना जवाब खुद देना पड़ेगा, अपने एक्शंस के लिए आप खुद रिस्पॉन्सिबल हैं। तो आर एच विटाकर भी अपने एक्शंस के लिए रिस्पॉन्सिबल था। फंजाई और एनिमेलिया की अगर मैं बात करूं तो दोनों हेटेरोट्रॉफ हैं, अगर वो उन दोनों को अलग-अलग किंगडम्स में रख देता तो दुनिया एक्सेप्ट नहीं करती। पर उसने बोला कि मैं बता रहा हूं कैसे करो। उसने कहा कि जरा इनके रोल्स देखो, यानी कि ये नेचर में क्या स्पेशल काम करते हैं, इनका इकोलॉजिकल रोल क्या है। नेक्स्ट हम क्या देख रहे हैं, इनका इकोलॉजिकल रोल क्या है। प्लांट्स तो ऑटोट्रॉफ्स हैं, तो ये तो ऑब्वियसली खाना बना रहे हैं, ये तो हो गए प्रोड्यूसर। हम लोग खाना खाते हैं, हम हो गए कंज्यूमर्स। और फंगस खाने को तोड़ता है, डीकम्पोजिशन करता है, तो ये हो गए डीकम्पोजर्स। तो छाती तो ठोक कर आर एच विटाकर ने हेटेरोट्रॉफ के दो किंगडम्स बनाए और उसको जस्टिफाई भी किया उनके इकोलॉजिकल रोल्स के साथ में, और पूरी दुनिया ने इसको एक्सेप्ट किया। और ये था फाइव Kingdom classification जो कि आर एच विटाकर का दिया हुआ है।
एक मिनट, I guess अब आप लोगों को ये विजिबल हो जाएगा। नहीं, एक मिनट, अब हो जाएगा। डन, क्लियर हुआ। आर एच विटाकर का फाइव Kingdom क्लासिफिकेशन सिस्टम हम लोग देखते हैं। इसमें हमने क्या किया, सेल्स को डिवाइड किया ऑन द बेसिस ऑफ अलग अलग क्राइटेरिया। सबसे पहले तो प्रोकैरियोट है कि यूकैरियोट, प्रोकैरियोट है तो Kingdom मोनेरा, यूकैरियोट है तो दूसरा क्राइटेरिया लगाया बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, उसमें यूनिसेल्यूलर आ गया तो नाम हो गया प्रोटिस्टा, मल्टी सेल्यूलर है तो तीसरा क्राइटेरिया लगाया मोड ऑफ न्यूट्रिशन, उसमें हमने देखा ऑटोट्रॉफ हैं और प्रोड्यूसर्स हैं तो प्लांट, हेटेरोट्रॉफ है लेकिन डीकम्पोजिशन करते हैं फंगस, हेटेरोट्रॉफ है और खाने को कंज्यूम करते हैं यानी कि एनिमल। और इस तरीके से हमको फाइव Kingdom क्लासिफिकेशन सिस्टम मिल गया। कोई शक या कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन किसी को? ये five Kingdom classification system R H Whittaker द्वारा दिया गया था and it is very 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 important. इसने कौन-कौन से क्राइटेरिया यूज किए थे, कौन-कौन से किंगडम से, इन किंगडम्स के बारे में क्या-क्या इंफॉर्मेशन है, इसकी एक बेसिक टेबल एनसीईआरटी में भी दी हुई है। हम इसको थोड़ा सा स्टडी करते हैं और फिर हम इसी में कुछ आगे और इंटरेस्टिंग सा समझते हैं। भाई आर एच विटाकर ने जो बातें करी हैं हम भी उन्हीं को डिस्कस करते हैं। चलिए, Monera, Protista, Fungi, Plantae, Animalia, पांच किंगडम्स हैं हमारे पास में। प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म कौन से किंगडम में आएगा, चेक करके बताओ। सिर्फ एक किंगडम में, विच इज Kingdom मोनेरा। तो Kingdom मोनेरा में सेल कैसी है, प्रोकैरियोट। बाकी प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटे, एनिमेलिया सबके अंदर यूकैरियोट। अगर मैं बॉडी ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं तो मोनेरा में प्रोकैरियोटिक यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म मिलते हैं, प्रो-, मोनेरा में प्रोकैरियोटिक यूनिसेल्यूलर, प्रोटिस्टा में प्रोकैरियो-, यूकैरियोटिक यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म मिलते हैं, और फंगस, प्लांट और एनिमल्स इन सब के अंदर आपको मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स देखने को मिलेंगे, जिसमें फंगस में या तो कई सारी सेल्स एक साथ गुच्छे में हैं या लूज टिश्यूज बने हुए हैं। प्लांट्स में आपको टिश्यूज के साथ कुछ ऑर्गन्स देखने को मिलते हैं। आसान भाषा में हम उन्हें रूट, स्टेम, लीव्स कह देते हैं। और अगर हम एनिमल्स की बात करें तो हो सकता है एक कुछ टिश्यूज मिले, टिश्यूज यानी कि ग्रुप ऑफ सेल, हो सकता है कुछ ऑर्गन्स मिले, या हमारी तरफ पहुंच जाए इतने हाई लेवल पर तो ऑर्गन सिस्टम्स भी देखने को मिल सकते हैं। जैसे कि हमारी बॉडी में पूरे सारे ऑर्गन्स एक दूसरे से कनेक्टेड हैं, ऑर्गन सिस्टम ये लीजिए।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं न्यूक्लियर की मेम्ब्रेन की, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन। भाई प्रोकैरियोट इकलौती सेल है जिसके अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या न्यूक्लियर एनवेलप नहीं होता है, बाकी सब में होता है। इसमें एब्सेंट, बाकी सब में प्रेजेंट होगा। सेल वॉल की बात करते हैं तो सेल वॉल प्रेजेंट होता है मोनेरा के अंदर, लेकिन वो बना हुआ होता है एक कंपाउंड है, एक सब्सटेंस है जिसका नाम है पेप्टाइडोग्लाइकन। उसका जब हम लोग सेल पढ़ेंगे तब हम उसको अगेन डिटेल में पढ़ेंगे। तो यहाँ पर सेल्यूलोज की नहीं होती, पॉलीसैकेराइड और अमाइनो एसिड की सेल वॉल बनी हुई होती है। आप चाहें तो आप यहाँ पर नाम लिख सकते हैं, बाद में डिटेल में हम उसको पढ़ेंगे। पेप्टाइडो, पेप्टाइडोग्लाइकन, क्या बोल रही हूं मैं? पेप्टाइडोग्लाइकन की सेल वॉल मौजूद होती है मोनेरा के अंदर। उसके अलावा अगर मैं प्लांट की बात करूं तो दुनिया जहां को पता है सेल्यूलोज की सेल वॉल होगी। अगर मैं एनिमल्स की बात करूं तो कौन सी सेल वॉल होती है? कोई भी नहीं, एब्सेंट होती है सेल वॉल एनिमल्स के अंदर। फंगस की अगर हम बात करें तो उसमें सेल वॉल मौजूद होती है, पर उसमें काइटिन एक सब्सटेंस होता है उसकी बनी हुई होती है। और प्रोटिस्टा में मैं पढ़ाऊंगी कि कुछ प्रोटिस्टा के अंदर तो सेल वॉल प्रेजेंट है और कुछ के अंदर वो एब्सेंट होती है, तो present in some. Mode of nutrition अभी एनसीईआरटी की टेबल है तो मैं अभी इसमें बेसिकली बता देती हूँ, लेकिन वैसे अगर हम मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करें तो डिटेल में हम जैसे जैसे हर Kingdom को पढ़ते जाएंगे उसी का मोड ऑफ न्यूट्रिशन वहां पे समझेंगे। जैसे अगर मैं मोनेरा की बात करूं तो वो ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन और हेटेरोट्रॉफिक दोनों शो करता है। ऑटोट्रॉफिक में वो हो सकता है सनलाइट की हेल्प से खाना बनाए, फोटोसिंथेसिस, और हो सकता है कुछ केमिकल्स की हेल्प से बनाए, कीमोसिंथेसिस। ये क्या है, कैसे है, हम देखेंगे। प्रोटिस्टा में ऑटोट्रॉफिक भी, अच्छा एक मिनट, हेटेरोट्रॉफिक की बात करें तो सेप्रोफिटिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी होगा, पैरासिटिक भी होगा, डिकम्पोजिशन भी करेगा। अगर हम प्रोटिस्टा की बात करें तो वहां पर ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी है, हेटेरोट्रॉफिक भी है। फंगस में हेटेरोट्रॉफिक ही होगा, एनिमल्स में हेटेरोट्रॉफिक ही होगा, प्लांट में ऑटोट्रॉफिक होता है। बस प्लांट Kingdom में हम देखेंगे कि कुछ ऐसे हैं जिनके अंदर पार्शियली हेटेरोट्रॉफिज्म मौजूद है। जैसे कि आप लोगों ने इंसेक्टिवोरस प्लांट का नाम सुना है, जो कि इंसेक्ट्स को ट्रैप कर लेता है, फिर एंजाइम्स रिलीज करता है और उन इंसेक्ट्स को डाइजेस्ट करके अपना खाना या कुछ अमाइनो एसिड, कुछ प्रोटीन्स लेता है। ओके, तो अगर हम उनकी बात करें तो उसके अंदर तो भैया पार्शियल हेटेरोट्रॉफिज्म मौजूद है, लेकिन इन जनरल प्लांट्स में ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन ही होगा। एम आई क्लियर? चलिए ऐसा करिए, इस टेबल को अच्छे से देखिए, please have a look at this table. उसके बाद में मैं अगर आप लोगों को समझ में आ जाए कि हाँ हमने मैम ने जो पढ़ाया हमें सब समझ में आ गया है, तो फिर उसके आगे बढ़ना, और तब मैं आप लोगों से कुछ क्वेश्चंस पूछूँगी, और अगर तुमने उसका आंसर सही सही दे दिया तो मतलब तुम्हें आता है, और नहीं दिया तो थोड़ी सी दिक्कत है। ठीक है, चलो <clears throat> क्लेम कर लिया तुम लोगों ने कि तुमने पढ़ लिया है और तुम्हें टॉपिक समझ में आ गया है, तो ठीक है, फिर मेरे कुछ क्वेश्चंस का आंसर दो। इसी को देख के मेरे क्वेश्चंस मैं पूछने वाली हूँ कि एक ऑर्गेनिज्म है जिसके अंदर बहुत ही थिक सी सेल वॉल होती है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो करता है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन उसका ऑटोट्रॉफिक होता है, उसके अलावा उसमें, अ, राइबोसोम, न्यूक्लियस, राइबोसोम प्रेजेंट होते हैं, न्यूक्लियस प्रेजेंट नहीं होते हैं। ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म है जो कि प्रोकैरियोट है, उसको आप कैसी कैटेगरी में रखेंगे? इतनी सारी लिस्ट बोल दी मैम आपने, तो हम तो सुनते सुनते ही थक गए। देखिए, अगर ऐसे कुछ भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाएँगे तो वहाँ पर आपको सिर्फ और सिर्फ ये देखना है कि उन्होंने सबसे इंपॉर्टेंट बात ढूंढनी शुरू करो। जैसे मैंने सब कुछ बोला लेकिन एंड में बोला प्रोकैरियोटिक है, प्रोकैरियोटिक आते ही मोनेरा। एक और क्वेश्चन पूछती हूँ मैं, एक ऑर्गेनिज्म है जो कि यूकैरियोट है, यानी कि उसमें न्यूक्लियस है, मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनल है, ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक मोड दोनों वो शो करता है। उसके अलावा उस वो आपको समुद्र में भी मिलेगा, वो आपको नदियों में भी मिलेगा, हर जगह वो आपको देखने को मिलता है। उसके अंदर सिर्फ एक ही सेल होती है, कौन सा ऑर्गेनिज्म है? आपको दो बातें उठानी थी, यूकैरियोट है और यूनिसेल्यूलर है। यूकैरियोटिक यूनिसेल्यूलर कौन हो गया? प्रोटिस्टा। तो इसी तरीके से आपको आपके क्वेश्चंस के आंसर्स ढूँढने हैं। अब मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछती हूँ। कहाँ गया मेरा क्वेश्चन? ये रहा मेरा क्वेश्चन। चलिए इस क्वेश्चन का हम आंसर ढूँढने की कोशिश करते हैं। आपको टू Kingdom classification सिस्टम के अकॉर्डिंग इन ऑर्गेनिजम्स की लोकेशंस बतानी है कि ये कहाँ हैं। टू Kingdom यानी कि कार्लस लीनियस वाला, यानी कि प्लांट और एनिमल। तो ये प्लांट में आएँगे कि एनिमल में आएँगे, ये चार बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। आपको अगर टू Kingdom classification की बात करनी है तो आपको ये देखना है कि इनके अंदर सेल वॉल मौजूद है कि नहीं है। क्लेमाइडोमोनास की अगर मैं बात करूँ तो क्लेमाइडोमोनास के अंदर सेल वॉल मौजूद होती है।
और क्लोरेला के अंदर भी सेल वॉल प्रेजेंट होती है, लेकिन पैरामीशियम के अंदर एब्सेंट है, अमीबा के अंदर भी एब्सेंट है। अगर सेल वॉल प्रेजेंट है तो कौन सा Kingdom आ जाएगा? आँख बंद करके बता दो, प्लांटे। टू Kingdom classification के अकॉर्डिंग सेल वॉल मौजूद है तो प्लांट, सेल वॉल एब्सेंट है तो एनिमल। और ये दोनों कौन हो जाएँगे? एनिमल्स हो जाएँगे। यानी कि आपने टू Kingdom classification के अकॉर्डिंग बता दिया कि कौन प्लांट है और कौन एनिमल है। क्वेश्चन बदल गया, सेम ऑप्शंस हैं, क्वेश्चन में थोड़े से वेरिएशंस हैं। सेम ऑप्शंस हैं, क्वेश्चन में थोड़ा सा बदलाव है। फाइव Kingdom के अकॉर्डिंग बताना है कि ये किस में आएँगे। अब अगर मैं फाइव Kingdom की बात करूँ तो उसे सेल वॉल से कोई मतलब नहीं है, उसे ये देखना है कि ये प्रोकैरियोट है कि यूकैरियोट, फिर ये यूनिसेल्यूलर है कि मल्टी सेल्यूलर, इसके मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ऐसी सब चीजें ही देखनी है इसको। चलो देखते हैं। क्लेमाइडोमोनास, क्लोरेला, पैरामीशियम, अमीबा, ये चारों के चारों यूकैरियोट्स हैं, तो यानी कि ये मोनेरा तो नहीं है, और चारों के चारों यूनिसेल्यूलर होते हैं, तो यूकैरियोटिक यूनिसेल्यूलर को आप कौन से Kingdom में प्लेस करेंगे? Kingdom प्रोटिस्टा। तो ये सब के सब Kingdom प्रोटिस्टा में आ गए। यानी कि कितनी गजब की बात है, अगर मैं टू Kingdom classification की बात करती तो ये अलग-अलग Kingdom में होते, एक प्लांट होता और एक एनिमल होता, लेकिन फाइव Kingdom classification आते ही ये दोनों जो अलग-अलग Kingdom में थे अब साथ में एक ही Kingdom में आ गए, Kingdom प्रोटिस्टा के अंदर। ये क्यों हुआ? ये इसलिए हुआ बेटा क्योंकि हमारा क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन चेंज हो गया। पहले मेरे लिए इंपॉर्टेंट था सेल वॉल प्रेजेंट है कि नहीं है, अब मुझे सेल वॉल से मतलब ही नहीं है। अब मुझे मतलब इस बात से है कि सेल का ऑर्गेनाइजेशन क्या है, बॉडी ऑर्गेनाइजेशन क्या है, और अगर ऐसे क्राइटेरिया बदलते जाएँगे तो हमारा क्लासिफिकेशन सिस्टम चेंज होता चला जाएगा। एम आई क्लियर? चलिए अब इसी फाइव Kingdom classification से एक आधी और क्वेश्चंस भी मैं पूछ लेती हूँ। मोनेरा कितने Kingdom के, क्वेश्चन ही बोल दिया, आंसर बोल दिया एक्चुअली मैंने। सुनो, प्रो, प्रोकैरियोट्स कितने Kingdom में प्लेस्ड हैं? पाँच Kingdom है। प्रोकैरियोट्स को कितने Kingdom मिले हैं? सिर्फ एक। यूकैरियोट्स को कितने मिले हैं? चार। यूनिसेल्यूलर यूकैरियोट कितने में है? एक। मल्टीसेल्यूलर यूकैरियोट कितने में है? तीन। ऐसे क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं।
आगे बढ़ते हैं। इसमें आपसे पूछा जाएगा कि ऑटोट्रॉप्स कहाँ कहाँ पे देखने को मिलेंगे। देखो प्लांट ऑटोट्रॉप्स हैं, कुछ प्रोटिस्टा भी ऑटोट्रॉप्स हैं और मोनेरा भी ऑटोट्रॉप्स हैं। तो तीन Kingdom में आपको ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलेगा। हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहाँ देखने को मिलता है? डी फंगस में है, एनिमल्स में है, कुछ प्रोटिस्टा में है, कुछ मोनेरा में है। तो चार किंगडम्स के अंदर आपको हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलेगा। ऐसे कुछ क्वेश्चंस भी यहाँ से पूछे जा सकते हैं। अब इसी में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक और चीज समझाती हूँ। एक और कॉन्सेप्ट आया which was six kingdom classification, और मेरे हिसाब से सिक्स Kingdom classification से ज्यादा बढ़िया नाम इसका होना चाहिए थ्री डोमेन सिस्टम। मैं और एनसीईआरटी दोनों सेम ही बात करते हैं और एनसीईआरटी ने भी नाम दे रखा है थ्री डोमेन सिस्टम। क्या है ये थ्री डोमेन सिस्टम? अब हम इसको समझते हैं, जरा समझिए ध्यान से। एक साइंटिस्ट आए जिनका नाम था कोपलैंड। तो क्वेश्चन आएगा ये किसने दिया? कोप, कोपलैंड ने दिया। It was given by Copeland. नहीं, कोपलैंड नहीं, कोपलैंड ने तो फोर Kingdom दिया था, कार्ल वूज। ठीक है, अब वापस आ जाते हैं हम। इन्हों, इनको ना मजा नहीं आया। इन्होंने बोला कि फाइव Kingdom classification में प्रोकैरियोट्स को सिर्फ एक ही Kingdom दिया है और यूकैरियोट्स को चार Kingdom. तो इनको लगने लगी नाइंसाफी कि प्रोकैरियोट्स के साथ में बुरा हुआ है। इन्होंने चेंज कर दिया क्लासिफिकेशन सिस्टम, अपना सिक्स Kingdom या थ्री डोमेन सिस्टम ले आए। तुमने Kingdom शब्द तो सुना है, सबसे पहले हम डोमेन शब्द को समझते हैं क्या है। मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में जब हमने पढ़ा था क्या लिविंग वर्ल्ड, मैंने आप लोगों को ब्रॉड कैटेगरीज बताई थी। Seven, five, six, seven broad categories होती हैं, Kingdom, Phylum, Class, Order, Family, genus, species. Keep pot clean और फैमिली गेट सिक, राइट। तो मैं यहाँ पे सिर्फ लिखती हूँ Kingdom, Phylum, Class, Order, Family, genus, species, right, यही है। अब जरा सुनिए, इस Kingdom से भी ऊपर एक कैटेगरी बनी जिसका नाम है डोमेन। तो डोमेन को हम सुपर Kingdom कहते हैं।
क्या कहते हैं? Kingdom से भी बड़ा है तो सुपर Kingdom हम डोमेन का नाम रखते हैं। एम आई क्लियर? चलिए, तो थ्री डोमेन सिस्टम का क्या मतलब है? इन्होंने तीन कैटेगरीज दी जो कि Kingdom से भी बड़ी थी। पहली कैटेगरी का नाम है आर्किया, दूसरे का नाम है बैक्टीरिया और तीसरे का नाम है यूकैरिया। क्या बोल रही हूं मैं? सबसे पहले आर्किया, फिर बैक्टीरिया और फिर यूकैरिया। समझो क्या हुआ, कार्ल वूस को मजा नहीं आया ये देखकर कि भैया आपने प्रोकैरियोट्स को सिर्फ एक Kingdom दिया, यूकैरियोट्स को आपने चार किंगडम्स दिए हैं, ऐसी नाइंसाफी क्यों? मैं इसके खिलाफ आवाज उठाऊंगा। उसने क्या किया, उसने प्रोकैरियोट्स को स्टडी करना शुरू किया। प्रोकैरियोट्स के अंदर उन्हें कुछ प्रोकैरियोट्स मिले जिनका नाम था आर्की बैक्टीरिया। ये आर्की बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर बाकी बैक्टीरिया से अलग है। मैं अभी आप लोगों को बताऊंगी क्या अलग है, कैसे अलग है। इस आर्की बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर बाकी बैक्टीरिया से अलग है। तो इन्होंने Kingdom मोनेरा को तोड़ दिया, डिसॉल्व कर दिया और उन्होंने एक नया Kingdom दिया जिसमें Kingdom आर्की बैक्टीरिया। यहां पर कौन सा Kingdom आया? Kingdom आर्की बैक्टीरिया। तो आर्किया डोमेन में Kingdom आर्की बैक्टीरिया आया, बैक्टीरिया डोमेन में मोनेरा, बचे हुए मोनेरा आ गए या you bacteria भी हम उनको कहते हैं। और यूकैरिया के अंदर बचे हुए चार किंगडम्स आ गए, एक, दो, तीन, चार, यानी कि Kingdom प्रोटिस्टा भी इसी के अंदर आया, Kingdom प्रोटिस्टा भी यहीं आया, Kingdom फंजाई भी यहीं आया, Kingdom प्लांटे भी यहीं आया और Kingdom एनिमेलिया भी यहीं आया। यानी कि जरा सुनो मेरी बात और मेरे क्वेश्चन का आंसर दो कि you bacteria के अंदर, एक मिनट, चलिए मेरा क्वेश्चन, प्रोकैरियोट्स में यूकैरियोट्स, फाइव Kingdom classification में यूकैरियोट्स कितने Kingdom में थे? चार। प्रोटिस्टा कौन सा था? यूकैरियोट था। फंगस कौन थी? फंगस, प्लांट, एनिमल सब कौन थे? यूकैरियोट। प्रोकैरियोट कौन था? सिर्फ और सिर्फ Kingdom मोनेरा था। ठीक है, मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछती हूं मैं, अगर मैं थ्री डोमेन सिस्टम की बात करूं, सिक्स Kingdom classification की बात करूं, तो उसके अंदर प्रोकैरियोट्स कितने डोमेन में है? दो डोमेन में है। प्रोकैरियोट्स कितने Kingdom में है? दो Kingdom में है। यूकैरियोट कितने किंगडम्स हैं? चार Kingdom है, लेकिन डोमेन कितना है? एक ही डोमेन है।
इन सब चीजों से भी सीधे-सीधे क्वेश्चन आएँगे। एम आई क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। ये था सिक्स Kingdom क्लासिफिकेशन का एक बेसिक सा इंट्रोडक्शन जितना आपको चाहिए। अब हम आगे बढ़ेंगे और आगे बढ़कर हम ये देखेंगे कि फाइव Kingdom क्लासिफिकेशन के जो पाँचों किंगडम्स हैं इन्हीं को डिटेल में स्टडी करना है। इस चैप्टर में, पर्टिकुलर चैप्टर में आपको तीन किंगडम्स डिटेल में पढ़ने हैं, Monera, Protista and Fungi. Kingdom Plantae next chapter, Kingdom Animalia next chapter होगा। और अब हम शुरू करते हैं सबसे पहले Kingdom मोनेरा को। तो जरा इसके बारे में हम बात कर लें। Kingdom मोनेरा के अंदर कौन से ऑर्गेनिजम्स इंक्लूडेड हैं? प्रोकैरियोट की eukaryote? Prokaryote, eukaryote, prokaryote, eukaryote, prokaryote. इसके अंदर प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स इंक्लूड होते हैं। एनसीईआरटी में एक गजब की बात लिखी हुई है, very very good, very very important बात। क्या कहती है NCERT? Bacteria, bacteria are the sole members, sole members of Kingdom Monera. Bacteria इकलौते मेंबर्स हैं Kingdom मोनेरा के। सोल मतलब अकेले, इकलौते। तो वैसे भी अगर मैं Kingdom मोनेरा की बात करूँ, मैं प्रोकैरियोट की बात करूँ, तो तुम क्या एग्जाम्पल दोगे? बैक्टीरिया ही देते हैं ना हम, दिमाग में एग्जाम्पल क्या आता है? बैक्टीरिया। तो वही बात यहाँ पे लिखी हुई है कि Kingdom मोनेरा की अगर हम बात करें तो bacteria are the sole members of Kingdom Monera. ये प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं। कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स हैं? Prokaryote. Bacteria are the sole members. क्या इतनी बात याद हो गई? फिर आगे बढ़ो, हैबिटेट की बात करते हैं। बैक्टीरिया कहाँ मिलता है? तुम जरा सोच के बताओ, तुम्हें क्या लगता है बैक्टीरिया कहाँ मिलता होगा? तुम बोलोगे मैम मेरे दिमाग में जो जगह आ रही है ना, हर जगह मिलते हैं। तुम्हारे दिमाग में आएगा वॉशरूम्स मिलते हैं, तुम्हारा कमरा मिलता है, तुम्हारा पलंग मिलता है, मिट्टी मिलते हैं, पानी मिलता है, हवा मिलते हैं, खाना मिलता है, सीवेज मिलता है। आप जिस जगह का नाम लेंगे, नदी, नाले, तालाब, समुद्र, हर जगह आपको बैक्टीरिया देखने को मिलेंगे। और तो क्या मैं ऐसा बोलूं, हैबिटेट में बैक्टीरिया आर फाउंड एवरीवेयर, हर जगह आपको बैक्टीरिया देखने को मिलेगा। और कोई भी चीज जो हर जगह मिलती है उसको हम कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं। क्या कहते हैं? कॉस्मोपॉलिटन। तो bacteria are cosmopolitan, they are found everywhere. Everywhere का मतलब एवरीवेयर। एनसीईआरटी ने एक बहुत इंटरेस्टिंग सा एग्जाम्पल दिया है कि hundreds of bacteria are found, hundreds of bacteria are found in handful of soil. Hundreds of bacteria are found in handful of soil. ये एक्सपेरिमेंट मैंने मेरे हाथों से किया है। माइक्रोबायोलॉजी है भाई, तो लैब्स में तो बहुत काम होता ही है, बैक्टीरिया वगैरह ग्रो कराने होते हैं। तो हम ही ने एक एक्सपेरिमेंट किया था, मिट्टी लेकर आए अलग-अलग लोकेशन से, उस मिट्टी को हमने पानी में मिलाया, ठीक है, पानी में मिला के थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया, मिट्टी नीचे सेटल हो जाएगी, पानी ऊपर आ गया। उस पानी को हमने लिया, उसकी एक या दो ड्रॉप, ड्रॉप और पेट्री डिश में ग्रो कराई। जैसे मैं बताती हूँ, ऐसी होती है पेट्री डिश, जिनको पता है अच्छी बात है, जिनको नहीं पता, कांच की कटोरी इस तरीके की, और इसके ऊपर इसी की तरीके की एक कवरिंग होती है जो उसको ऐसे कवर कर लेती है, ठीक है। यहाँ पर हम अंदर क्या करते हैं, हम एक मीडियम लगा देते हैं। मीडियम मतलब एक सेमी सॉलिड सब्सटेंस होता है जिससे हम जिस भी ऑर्गेनिज्म को ग्रो कराएँगे उसे खाना मिलता रहे। तो यहाँ पर हम एक न्यूट्रिएंट मीडियम, एक कल्चर मीडियम जैसा कुछ रख देते हैं। वो यूजुअली सेमी सॉलिड होता है, जेल जैसा होता है। मैं परफेक्ट एग्जाम्पल दूं, एलोवेरा जेल होता है ना, बस एलोवेरा जेल को हल्का सा सॉलिड कर दो, एलोवेरा जेल को हल्का सा ना आप फ्रिज में रख दो कुछ घंटों के लिए, तो जैसा हो जाएगा वैसा ही यहाँ पे होता है। तो हमने क्या किया, हमने एक टेस्ट ट्यूब ली, टेस्ट ट्यूब में मिट्टी डाली, पानी डाला, पानी डालने के बाद में छोड़ दिया, मिट्टी नीचे बैठ जाएगी, पानी ऊपर आ जाएगा, दो चार बूंदें उठाई, यहाँ पर डाली, इस पे फैला दी, फैला के कवर करके रख दी। 24 आवर्स के बाद में हमने जब इसको देखा तो इसके अंदर हजारों, लिटरली हजारों बैक्टीरियाज मौजूद थे। तो ये बात एनसीईआरटी ने जो लिखी है थोड़ी सी प्रैक्टिकल एप्लीकेशन है, लेकिन वेरी इंटरेस्टिंग, बहुत मजा आते हैं ऐसे एक्सपेरिमेंट्स करने में। तो ये हर जगह मिलते हैं, हंड्रेड्स ऑफ बैक्टीरिया आपको सिर्फ और सिर्फ मिट्टी के अंदर ही मिल जाएँगे। और मैं और इंटरेस्टिंग बातें बताती हूँ, बैक्टीरिया आपको वहाँ भी मिलेंगे जहाँ कोई नहीं मिलता। ये ऐसी ऐसी जगहों पर मिलते हैं जहाँ पर लाइफ एब्सेंट होती है। They are found at places where no other life is found, यानी कि इनके अलावा और कोई लाइफ ही नहीं है, लेकिन वहाँ पर भी मुझे बैक्टीरिया देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि बताऊँ क्या, जैसे कि स्नो, बर्फ में नॉर्मली लाइफ इतनी प्रेजेंट नहीं होती है, लेकिन वहाँ पर भी मुझे बैक्टीरिया देखने को मिलेंगे। दूसरा मैं बताती हूँ, डीप सी के अंदर, समुद्र में बहुत गहराई में चले जाओ, बहुत गहराई में आपको लाइफ नहीं मिलेगी वहाँ पे, पर बैक्टीरिया वहाँ पर भी मिल, देखने को मिलेंगे। उसके अलावा और अगर मैं बात करूँ तो ये मैंने क्या बोला, ये आपको डीप सी में मिल जाएँगे, ये आपको स्नो में मिल जाएँगे, ये आपको हॉट स्प्रिंग्स में मिल जाएँगे। हॉट स्प्रिंग्स मतलब <clears throat> ऐसे पानी के झरने जिनमें गर्म पानी आता है, हॉट स्प्रिंग्स, वहाँ पर नॉर्मली लाइफ नहीं होती है, हल काफ़ी गर्म पानी होता है, लेकिन वहाँ पर भी आपको बैक्टीरिया देखने को मिल जाएँगे एटसेट्रा। ऐसी अलग-अलग लोकेशंस जहाँ पर लाइफ नहीं है वहाँ पर भी बैक्टीरिया हमें देखने को मिल रहे हैं। तो क्या मैं बोलूं कि हाँ, दे आर ट्रूली कॉस्मोपॉलिटन, हर जगह ये मिल रहे हैं। इवन ये हमारी बॉडी पर भी मिलते हैं एज पैरासाइट, हमारे शरीर के ऊपर ग्रो कर सकते हैं या हमारे शरीर के अंदर ग्रो कर सकते हैं। They found on the body, found on the body of other organisms, body of other organisms as parasite. तो yes, they are truly cosmopolitan, हर जगह ये हमको देखने को मिलते हैं। हैबिटेट पढ़ा हमने इसका, चलिए आगे बढ़ते हैं, टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया पढ़ते हैं। और ये मुझे पता है तुम सबको आता है, यस मुझे पता है, ये आप लोगों ने बचपन में पढ़ा है। बैक्टीरिया के हम टाइप्स बताने वाले हैं on the basis of shape, on the basis of shape. जरा मुझे याद करके बताओ कितनी शेप होती है बैक्टीरिया की। चार टाइप्स के हम बैक्टीरिया पढ़ेंगे, फोर टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया हम पढ़ेंगे शेप्स के बेसिस पर। यस, चार टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया की हम बात करने वाले हैं। एक, दो, तीन, चार। जरा देखते हैं, सबसे पहले की बात करते हैं। हो सकता है वो स्फेरिकल शेप के बैक्टीरिया हो, यानी कि गोल गोल शेप के बैक्टीरिया हो, इस तरीके से आपको देखने को मिले। ऐसे गोल स्फेरिकल शेप के बैक्टीरियाज आपको देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है आपको रॉड शेप के बैक्टीरियाज देखने को मिल जाएँ, आपको इस शेप के बैक्टीरियाज देखने को मिल जाएँ। हो सकता है आपको कॉमा शेप बैक्टीरिया देखने को मिल जाए, कॉमा शेप कुछ इस तरीके की इनकी शेप होती है। हो सकता है ये लीजिए, ये लीजिए। हो सकता है आपको बैक्टीरिया देखने को मिल जाए कौन सी शेप के, स्पाइरल शेप के, कुछ इस तरीके से। अलग-अलग शेप के बैक्टीरिया हमें देखने को मिल सकते हैं। अगर बैक्टीरिया स्पाइरल शेप के हैं तो उसका नाम होगा स्पाइरिलम। क्या नाम होगा? Spirillum bacterias. अगर वो बैक्टीरिया कॉमा शेप के हैं तो हमने उनका नाम रख दिया विब्रियो। क्या नाम रख दिया हमने उनका? विब्रियो। हो सकता है वो बैक्टीरिया रॉड शेप के हों तो हमने उनका नाम रख दिया बैसिलस। ये लो बैसिलस शेप बैक्टीरिया। और अगर स्फेरिकल हैं तो हमने उनका नाम रख दिया कोकस। क्या नाम रख दिया हमने उनका? कोकस नाम रख दिया। एम आई क्लियर? तो टाइप्स ऑफ बैक्टीरिया भी हमने देख लिए on the basis of its shape. बहुत सिंपल सी ये बातें थी। आप एनसीईआरटी की एक लाइन लिखते जाओ मेरे साथ, अगर एनसीईआरटी खोल के बैठे हो अंडरलाइन करते जाओ और सुनते जाओ। सुनना जरा ध्यान से, एनसीईआरटी ने दो लाइंस लिखी हैं जहां से सीधा सीधा क्वेश्चंस आता है। अगर मैं बैक्टीरिया के बारे में बात करूं तो bacteria has simple structure, bacteria has simple structure but shows, bacteria has simple structure but shows complex behavior. Bacteria has simple structure but shows complex behavior. एक लाइन ये है, दूसरी लाइन भी हम पहले नोट कर लेते हैं, उसके बाद में इसका मतलब देखेंगे। दोनों का मतलब एक साथ में हम देखेंगे। दूसरा मैं लिख रही हूं यहाँ पे स्टेटमेंट। एक तो मैंने लिखा बैक्टीरिया सिंपल स्ट्रक्चर लेकिन कॉम्प्लेक्स बिहेवियर है। दूसरा shows extensive metabolic diversities, shows extensive metabolic diversities. इन सब शब्दों को अगर एनसीईआरटी खोल के बैठे हो अंडरलाइन कर लो, अगर नोट्स बना रहे हो तो नोट्स बनाओ और वहां पर भी अंडरलाइन करें। यहां से सीधा सीधा क्वेश्चन आया है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। जरा हम इसको समझते हैं, ये क्या कह रहा है, क्या इसका मतलब है।
अगर मैं बैक्टीरिया की बात करूं तो बैक्टीरिया के अंदर एक प्रोकैरियोटिक सेल होती है। आपको प्रोकैरियोटिक सेल का मतलब पता है कि न्यूक्लियस वेल डेवलप नहीं होगा, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियर एनवेलप जैसा कुछ भी नहीं होगा। दूसरी बात अगर मैं करूं तो इसके अंदर, अ, अगर हम बैक्टीरिया की ही बात करें तो इसके अंदर मेम्ब्रेन बाउंडेड सेल ऑर्गेनल्स नहीं होते, राइबोसोम है, बेसिक प्रोटीन्स बनाता है, ना माइटोकॉन्ड्रिया, ना एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ना गोल्जी बॉडी, कुछ नहीं, यानी कि स्ट्रक्चर बहुत सिंपल है। लेकिन फिर भी ये एक सिंगल सेल है जो कि इतना कॉम्प्लेक्स बिहेवियर शो कर रही है। एक सिंगल सेल है जो अलग-अलग लोकेशंस पे ग्रो करती है, जो कि अलग-अलग एनवायरमेंटल कंडीशंस को सर्वाइव करने का काम करती है। यानी कि कितनी गजब की सेल है ये, इसके अंदर कोई स्पेशल स्ट्रक्चर नहीं है, लेकिन फिर भी ये अलग-अलग लोकेशंस पे ग्रो कर रही है, ये फिर भी अलग-अलग मेटाबॉलिज्म शो कर रही है, फिर भी ये अलग-अलग न्यूट्रिशन का मोड शो कर रही है। सर्वाइवल के तरीके गजब के हैं इसके, इसीलिए कॉम्प्लेक्स बिहेवियर शो करती है। Next, bacteria shows metabolic diversities, extensive metabolic diversities. Yes, इसके अंदर अलग-अलग तरीके का मेटाबॉलिज्म है। ये सूरज की रोशनी से भी खाना बनाती है, ये केमिकल से भी खाना बनाती है, ये दूसरों के ऊपर पैरासाइट की तरह भी रहती है, ये फूड का डिकम्पोजिशन भी करती है, ये न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स की रिसाइकलिंग भी करती है, ऐसे अलग-अलग काम ये करती है। तो एक्सटेंसिव मेटाबॉलिक डाइवर्सिटीज भी ये शो करती है। क्लियर हुआ? ये दोनों टर्म्स आप लोगों को क्लियर हुए, समझ में आए? अब हम आगे बढ़ते हैं and mode of nutrition in bacteria देखते हैं। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, यहां से क्वेश्चंस कई बार आया है, कई बार आने भी वाला है। It is actually no doubt very important. Mode of nutrition कितने तरीके का होता है, जरा सोचो, बताओ मुझे। पता है तुम लोगों को? एक तो ऑटोट्रॉफ्स अपना खाना खुद बना रहे हैं और एक हेटेरोट्रॉफ्स दूसरे पे डिपेंडेंट है अपने खाने के लिए। तो एक तो आ गए ऑटोट्रॉफ्स और दूसरे आ गए हेटेरोट्रॉफ्स। क्या बोला मैंने? एक तो हमारे ऑटोट्रॉफ्स आ गए और दूसरे हमारे हेटेरोट्रॉफ्स आ गए। फिट क्यों नहीं हो रहे हो तुम? हो गए हो, ठीक है। दूसरे आ गए हेटेरोट्रॉफ्स, ठीक है भाई, चलें। इतना तो हमको पता है, ऑटोट्रॉफ्स एंड हेटेरोट्रॉफ्स ये हमारे दो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होते हैं। फाइन, बैक्टीरिया में भी यही है। आगे देखते हैं जरा।
अगर मैं ऑटोट्रॉप्स की बात करूं तो बैक्टीरिया दो अलग-अलग टाइप का autotrophic mode of nutrition show करता है। क्या बोल रही हूं मैं? दो अलग-अलग तरीके का autotrophic mode of nutrition show करेगा। तुम मुझसे पूछोगे मैम कौन-कौन सा, अभी बताए देते हैं। सबसे पहला तो फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस ये शो करने वाला है, यानी कि सन की एनर्जी को लेगा, सनलाइट को लेगा और उस सनलाइट को ट्रैप करेगा और उससे अपना खाना बनाएगा। तो सिंथेसिस ऑफ फूड हो रहा है with the help of sunlight, photosynthesis. और दूसरा मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है कीमोसिंथेसिस। कीमोसिंथेसिस तो फोटोसिंथेसिस एंड कीमोसिंथेसिस। फोटोट्रॉफिज्म में सनलाइट की एनर्जी को यूज किया गया था खाना बनाने के लिए। क्या बोल रही हूं मैं? ओके, मोड ऑफ न्यूट्रिशन ये रहा और ये ऊपर चले जाओ भाई, अभी भेजे देते हैं, नहीं जाएगा। अच्छा, ओहो <laughs> अलग ही खेल हो रहा है ये तो। चलो ठीक है छोड़ो, हाँ ठीक है छोड़ो, तुम्हें समझ में आ रहा है ना, मैं यहीं पे बता देती हूँ। थोड़ा बोर्ड सीखना पड़ेगा, इतनी टेक्नोलॉजी नहीं आती मुझे। <laughs> चलिए फोटोट्रॉफिस, फोटोसिंथेसिस की हम बात करते हैं। यहाँ पर ये क्या करने वाला है, सन की एनर्जी को यूज करेगा, अपना खाना बनाएगा। मैंने तुम्हें बता दिया है, डेफिनेशन मैं नहीं लिखवा रही हूँ, सिर्फ एग्जाम्पल लिख रही हूँ, जैसे कि बी जी ए। बी जी ए का मतलब है ब्लू ग्रीन एल्गी। थोड़ी देर रुको, हम इसी के बारे में पढ़ने वाले हैं कि B G A blue green algae क्या होता है। तो पहला तो आ गया ब्लू ग्रीन एल्गी। कुछ होते हैं पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। बस ज्यादा एग्जाम्पल अभी नहीं लिखवाऊंगी, इतने काफी हैं। इन सब के नाम हम आगे वाले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। आप अभी चाहें तो इस पर्पल सल्फर बैक्टीरिया को भी छोड़ सकते हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी को बस दिमाग में रखो। नेक्स्ट आया कीमोसिंथेसिस। इसके अंदर इनऑर्गेनिक आयंस, फिर से रिपीट कर रही हूं, इनऑर्गेनिक आयंस को लिया जाता है, उसको ऑक्सीडाइज करते हैं ये बैक्टीरिया और उससे जो एनर्जी रिलीज होती है उससे एटीपी फॉर्मेशन होता है। क्या बोला मैंने, कीमोसिंथेसिस में क्या होगा? Use of inorganic ions. क्या बोला मैंने? यूज ऑफ इनऑर्गेनिक आयंस, उसका ऑक्सीडेशन होगा, वो ऑक्सीडाइज होंगे और फिर उससे एनर्जी रिलीज होगी, उससे एनर्जी रिलीज होने वाली है और उस रिलीज एनर्जी से हम खाना बनाएँगे या एटीपी प्रोडक्शन होगा। उस रिलीज एनर्जी से एटीपी प्रोडक्शन होने वाला है। एक मिनट रुको जरा, मुझे समझ में आ गया है हमें प्रॉब्लम का सोल्यूशन कैसे निकालना है। निकल गया हमारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन। मैं बताती हूँ कैसे। यहाँ पे लिख देंगे हम मोड ऑफ न्यूट्रिशन, ठीक है। अब ये लो, अब आ गई ना जगह, ये लो, डन। जहाँ चाहे वहाँ रहा है, बिल्कुल है, ठीक है। कीमोसिंथेसिस करते हैं, इनऑर्गेनिक आयंस को लेंगे, उसको ऑक्सीडाइज करेंगे, उससे एनर्जी रिलीज होगी और उससे एटीपी फॉर्मेशन या एटीपी सिंथेसिस होने वाला है। अब इसी की कुछ और बातें भी मैं आपको आगे बताती हूँ, यहाँ पे ध्यान से सुनिए। कई सारे ऐसे बैक्टीरिया हैं जो कि अमोनिया को नाइट्राइट और नाइट्रेट में कन्वर्ट करने का काम करते हैं, वो कीमोसिंथेसिस बैक्टीरियाज हैं। एनसीईआरटी ने ये बात लिखी भी है एग्जाम्पल में, वेरियस अमोनीफाइंग नाइट्रीफाइंग बैक्टीरियाज, अमो-, वेरियस अमोनीफाइंग नाइट्रीफाइंग बैक्टीरियाज, ये सारे बैक्टीरियाज कीमोसिंथेसिस करते हैं। एक रिएक्शन मैं इसकी आपको बता रही हूँ, आप चाहें तो नोट कर लें, पर नहीं चाहें तो आगे आ-, तो करनी पड़ेगी। एक चैप्टर हम पढ़ेंगे मिनरल एंड न्यूट्रिशन, उसके अंदर तो मैं ये रिएक्शन बताऊँगी ही, इसीलिए मैं अभी बता रही हूँ। अमोनिया से नाइट्राइट में कन-, ये है अमोनिया, NH3 होता है अमोनिया, NO2 होता है नाइट्राइट और NO3 होता है नाइट्रेट। तो सॉइल के अंदर it occurs in soil, soil के अंदर ये रिएक्शन होती है जिसमें अमोनिया से नाइट्राइट और नाइट्राइट से नाइट्रेट आयन का फॉर्मेशन होता है। इसमें जब अमोनिया से नाइट्राइट बनता है तो एक बैक्टीरिया काम में आता है, नाइट्रोसोमोनास।
और नाइट्राइट से जब नाइट्रेट बनता है तो एक बैक्टीरिया काम में आता है नाइट्रोबैक्टर। ये सब के सब कीमोसिंथेसिस करने वाले बैक्टीरियाज हैं। They are chemosynthetic autotroph bacterias. ठीक है, ये एग्जाम्पल मुझे आप लोगों को बताना था। अब हम बात करते हैं किसकी, हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स की। ये ऑर्गेनिजम्स ऑब्वियसली किसी और से अपना खाना ले रहे हैं, ये अपना खाना खुद नहीं बना पा रहे हैं। एनसीईआरटी ने इसके बारे में कुछ स्पेशल बातें लिखी हैं कि पहली बात तो ये मेजॉरिटी ऑफ बैक्टीरियाज हैं। मेजॉरिटी ऑफ बैक्टीरिया ऑटोट्रॉफिक नहीं हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। इनका बहुत इंपॉर्टेंट कुछ फंक्शंस होते हैं, कुछ रोल्स होते हैं जिससे ये हम ह्यूमंस के ऊपर इम्पैक्ट करते हैं। तो मैं लिख देती हूँ, they impact human affairs. Human affairs को इम्पैक्ट करने का ये काम करते हैं। आप बोलोगे मैम कौन से ह्यूमन अफेयर्स, जरा बताओ तो, अभी बताए देते हैं। और कुछ ऐसा नहीं बताऊंगी जो तुमने सुन नहीं रखा है, सब वही बताऊंगी जो आपने सुन रखा है, पढ़ रखा है या देख रखा है। दही बनता है, कैसे बनता है? जब दूध में हम जावन डाल देते हैं जिसके अंदर कई सारे बैक्टीरिया होते हैं, लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया है। तो पहला आ गया मेकिंग कर्ड, उसमें बैक्टीरिया का रोल है, तो दही बनाने के लिए बैक्टीरिया काम में आते हैं। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दे दिया लैक्टोबैसिलस, लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया या लैक्टोबैसिलस हम इसको कहते हैं। दूसरा बताती हूं मैं, एंटीबायोटिक्स खाइए, बीमार पड़ते हो दवाइयां खानी पड़ती हैं, तो एंटीबायोटिक्स प्रोडक्शन के अंदर आपको जरूरत होती है कुछ बैक्टीरियाज की। मैं एग्जाम्पल नहीं लिखवा रही हूँ अभी के लिए, फिलहाल के लिए वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। एक नेक्स्ट बताती हूँ, इट कॉजेज वेरियस डिजीजेस, कई सारी बीमारियां ये हमारे अंदर कॉज करता है। हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया है, हमारी बॉडी के ऊपर ये बैक्टीरिया पैरासाइट की तरह रहते हैं, या तो ऊपर या शरीर के अंदर। नेक्स्ट बताती हूँ, नाइट्रोजन फिक्सेशन करते हैं, नाइट्रोजन फिक्सेशन इन प्लांट्स या इन सॉइल, उसके अंदर भी, उसके अंदर भी हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया का रोल होता है।
क्या ये बात क्लियर हुई आप लोगों को? ठीक है, चलिए ये आ गया हमारा मोड ऑफ न्यूट्रिशन। मैंने आपको एक तो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरियाज का यहाँ पे एग्जाम्पल लिखवा दिया, कीमोसिंथेटिक बैक्टीरियाज का एग्जाम्पल लिखवा दिया। अब मैं आपको एक और चीज बताती हूँ, जो मैंने आपको बोला ना डिजीज कॉजिंग बैक्टीरियाज, उसके बारे में भी बात करते हैं। डिजीज कॉजिंग बैक्टीरिया के बारे में भी बात करते हैं। ठीक है, कौन से हैं, कैसे हैं, देखो भाई एनसीईआरटी में चार पांच नाम लिखे हैं, उतने ही हम देखते हैं। एक बीमारी है कॉलेरा, ऐसा करो टेबल बना लो, टेबल बना लेते हैं भैया हम। हम लिखेंगे यहाँ पे डिजीज का नाम और कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म का नाम लिख लेंगे। ठीक है, तो एक तरफ तो आ गई हमारी डिजीज और एक तरफ आ गया हमारा कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म। ठीक है, चलें देखें, यहां आ गई डिजीज और यहां पर कॉजेटिव बैक्टीरिया। सबसे पहली बीमारी का मैं नाम लेती हूं आप लोगों के सामने। बीमारी का नाम है कॉलेरा। पेट की बीमारी है, पेट खराब हो जाता है इन्फेक्टेड कंटामिनेटेड फूड या वाटर से। ये होती है एक बीमारी विब्रियो कॉलेरी से। विब्रियो कॉलेरी एक बैक्टीरिया है और उस बैक्टीरिया से बीमारी होती है कॉलेरा। जरा शेप बताना कौन सी है इसकी, विब्रियो लिखा है मतलब कॉमा शेप्ड है। पिछले वीडियो में मैंने तुम लोगों को बाइनोमियल नोमेनक्लेचर लिखना सिखाया था, जरा मुझे देख के बताओ नाम सही लिखा है कि नहीं। गलत है, गलती है, ये भी तो लगाना है। अब नाम सही है। चलिए दूसरा नाम मैं आप लोगों के सामने रखती हूं। बचपन में या अभी भी बड़े भी हो गए हैं तब भी चोटें खाई हैं, बहुत चोट लगती है, है ना। इन चोट की अगर हम बात करें तो डॉक्टर के पास जाओगे सबसे पहले आपके ऊपर वो ठोकेगा टेटनस का इंजेक्शन, ताकि बीमारी ना हो टेटनी। टेटनी बीमारी होती है क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी के कारण। क्लॉस्ट्रीडियम टेटनी के कारण बीमारी होती है, टेटनस नाम रख दिया। चलिए तीसरे ऑर्गेनिज्म की हम बात करते हैं। एक और बीमारी का मैं नाम लिख देती हूँ, टाइफॉइड लिख देते हैं। चलो टाइफॉइड। टाइफॉइड भी अगेन आपके इंटेस्टीन की बीमारी है और ये बीमारी भी कंटामिनेटेड फूड एंड वाटर से होती है। ऑर्गेनिज्म है साल्मोनेला टाइफी। टाइफॉइड कॉज करने वाला ऑर्गेनिज्म साल्मोनेला टाइफी। चलिए दूसरी बीमारी की बात करते हैं। पेड़ों की एक बीमारी डिस्कस कर लेते हैं। चलो एक बीमारी मैं लिख देती हूँ, पेड़ों की है सिट्रस कैंकर। ये बीमारी जिस ऑर्गेनिज्म के कारण होती है उसका नाम है ज़ैंथोमोनास, ज़ैंथोमोनास सिट्री। ज़ैंथोमोनास सिट्री एक बैक्टीरिया है जिससे पेड़ों में बीमारी होती है, नाम है सिट्रस कैंकर। एक और बीमारी रह गई है, जरा वो भी यहीं पे लिख लेते हैं हम, एक सेकेंड, यहीं पर हम एक और बीमारी भी लिख लेते हैं जिसका नाम है एंथ्रैक्स। एनिमल्स की बीमारी है, बैसिलस एंथ्रासिस से होती है। बैसिलस एंथ्रासिस से होने वाली बीमारी एंथ्रैक्स कहलाई जाएगी। एम आई क्लियर? ये कुछ बैक्टीरिया और वो जो बीमारियां कॉज करते हैं उसके बारे में हमने देखा। इन बैक्टीरिया का मोड ऑफ न्यूट्रिशन क्या है? इन बैक्टीरिया का मोड ऑफ न्यूट्रिशन कौन है भाई? ये हेटेरोट्रॉफ है। दे आर पैरासाइट, पैरासाइट्स हैं, यानी कि हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन आपको इनके अंदर देखने को मिलने वाला है। एम आई क्लियर? चलिए मोड ऑफ न्यूट्रिशन देख लिया। एक और पॉइंट बचा है which is reproduction in bacteria. बस उसके बाद में फिर हम शुरू करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ बैक्टीरिया। रिप्रोडक्शन की मैं बात करूं तो बैक्टीरिया में रिप्रोडक्शन एक तरीके से होता है जिसका नाम है एसेक्सुअल, और एसेक्सुअल में भी बाइनरी फिशन। जो बात आपको ऑलरेडी पता है, पहले हम उसकी बात करेंगे। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे हो रहा है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जरा बताइए कैसे हो रहा है, किसकी हेल्प से हो रहा है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन? बाइनरी फिशन, पढ़ी हुई बात है, बाइनरी फिशन, ठीक है।
ये लें, इसमें मैंने क्या बोला? Binary fission. बाइनरी, बाय शब्द का मतलब होता है दो, फिशन मतलब टूट जाना। जब एक सेल दो सेल में टूट जाए तब हम उसे बाइनरी फिशन कहते हैं। जैसे कि मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ कैसे होगा बाइनरी फिशन। सपोज मैंने यहाँ पर एक सेल बना दी, ये एक बैक्टीरिया की सेल है और ये इस बैक्टीरिया की सेल का के अंदर उसका जेनेटिक मटेरियल है। ये बैक्टीरिया अपना न्यू, अपना जो भी इसका डीएनए है, अपना डीएनए डबल करेगी। ये लो, इसका डीएनए डबल हो गया। अब ये क्या करेगी? ये डिवाइड हो जाएगी। धीरे धीरे इसके अंदर डिविजन्स होंगे और दो सेल्स का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये लीजिए, दो सेल्स का फॉर्मेशन हो गया और हम इसको कह देंगे बाइनरी फिशन। तो पहला स्टेप तो क्या हो गया? Binary fission. दूसरा बताती हूं मैं, ये बाइनरी फिशन ना बेटा नॉर्मल कंडीशन में होता है, यानी कि फेवरेबल कंडीशंस के अंदर होता है। कब होगा बाइनरी फिशन? क्या बोला, बोला मैंने? फेवरेबल कंडीशंस के अंदर। फेवरेबल कंडीशंस के अंदर बाइनरी फिशन होगा और अनफेवरेबल कंडीशंस अगर आ गई तो क्या होगा? अनफेवरेबल कंडीशंस के अंदर एंडोस्पोर फॉर्मेशन होता है। अनफेवरेबल कंडीशंस के अंदर एंडोस्पोर का फॉर्मेशन होता है। क्या है स्पोर या एंडोस्पोर, जरा समझिए। एक सेल और उसके चारों तरफ अगर बहुत ही, या एक लाइफ, एक ऐसी चीज जिससे लाइफ बन सकती है, उसके चारों तरफ अगर बहुत ही थिक कवरिंग हो जाए तो हम उसे एंडोस्पोर कहते हैं। नॉर्मल कंडीशन में तो बैक्टीरिया बहुत गजब की ग्रोथ करता है, एक से दो, दो से चार, चार से आठ, आठ से सोलह, ऐसे अपना नंबर बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है, बढ़ाता जाता है। लेकिन अगर मैं बात करूं अनफेवरेबल कंडीशन की, टेम्परेचर बदल गया, पीएच बदल गया, या फिर खाना नहीं है, फेवरेबल कंडीशंस नहीं है, तो ये अपने चारों तरफ एक थिक प्रोटेक्टिव कवरिंग बना देता है और उसको हम एंडोस्पोर कहते हैं। जैसे ही फेवरेबल कंडीशंस आएंगी, ये वापस से अपना जो स्पोर है, जो अपनी वॉल है, उसको फोड़ेगा, फटेगी, बर्स्ट करेगी, ये बाहर रिलीज हो जाएगा और वापस से बाइनरी फिशंस करने लग जाएगा। तो एंडोस्पोर फॉर्मेशन क्या करता है? It helps bacteria. ये क्या करता है? Helps bacteria to survive, helps bacteria to survive unfavourable conditions. Unfavourable conditions को सर्वाइव करने की शक्ति प्रोवाइड करता है। ठीक है, अब दूसरा आ गया। तुम बोलोगे कि बैक्टीरिया में दूसरा रिप्रोडक्शन, बैक्टीरिया में तो एक ही होता है एसेक्सुअल, और हमने जो भी दूसरे रिप्रोडक्शन का नाम सुना है उसका तो है सेक्सुअल। तो क्या यहाँ पे सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा है? नहीं, यहाँ पर कहीं-कहीं पर हमें जेनेटिक, कहीं-कहीं पर हमें जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन देखने को मिला। क्या देखने को मिला? जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन। एक मिनट, जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन हमें देखने को मिला। आप पूछेंगे ये जेनेटिक रिकॉम्बिनेशन क्या है भाई? एनसीईआरटी ने इसके बारे में कुछ तारीफों के पुल बांधने हैं, कुछ शब्द लिखे हैं, वो हम देख लेते हैं। उन्होंने बोला कि it is sort of sexual reproduction, sort of sexual reproduction, या फिर इन्होंने बोला सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, या फिर इन्होंने दूसरा बोला primitive DNA transfer, primitive DNA transfer. इन शब्दों का हम मतलब समझते हैं। सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या प्रिमिटिव डीएनए ट्रांसफर, इन शब्दों का क्या मतलब है जरा हम इसको समझते हैं। देखिए जरा ध्यान से। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो पेरेंट्स इन्वॉल्व हैं, एसेक्सुअल में एक। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वेरिएशंस आते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में वेरिएशन नहीं आते। एक्चुअली कुछ कुछ ऐसे प्रोसेसेस देखे गए, <clears throat> कुछ कुछ ऐसे प्रोसेसेस देखे गए जिसके कारण हमें क्या देखने को मिला कि थोड़ा थोड़ा डीएनए बदल गया बैक्टीरिया में। क्या बोल रही हूं मैं? थोड़ा थोड़ा डीएनए बदल गया बैक्टीरिया के अंदर, और हमने बोला कि डीएनए ट्रांसफर हो गया, एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया के अंदर डीएनए ट्रांसफर हो गया। प्रिमिटिव डीएनए ट्रांसफर का तरीका है, यानी कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की कहीं ना कहीं शुरुआत यहाँ से हमें देखने को मिल रही है। क्या ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है? नहीं, ये जेनेटिक्स का, डीएनए का रिकॉम्बिनेशन है, क्योंकि डीएनए ट्रांसफर हो गया है। इसीलिए एनसीईआरटी ने सॉर्ट ऑफ सेक्सुअल रिप्रोडक्शन या प्रिमिटिव डीएनए ट्रांसफर जैसे शब्द इसके लिए यूज करे हैं। इसमें अलग-अलग प्रोसेसेस होते हैं, जैसे कि एक मैंने आपको बोला कॉन्जुगेशन।
एक मैं बोलूंगी ट्रांसफॉर्मेशन और एक मैं आपको बोलूंगी transduction. Conjugation, transformation and transduction, इन तीनों शब्दों के बारे में सिर्फ और सिर्फ दो दो लाइन्स ही हम देखेंगे, उससे ज्यादा नहीं। एक हमें देखना है कॉन्जुगेशन। क्या बोला मैंने? कॉन्जुगेशन देखेंगे। एक कॉन्जुगेशन, एक हम देखेंगे कॉन्जुगेशन, एक हम देखेंगे ट्रांसफॉर्मेशन, ट्रांसफॉर्मेशन और एक हम देखेंगे ट्रांसडक्शन, ट्रांसडक्शन। ये कुछ चीजें हम देखने वाले हैं। चलें, कॉन्जुगेशन आ गया पहला, ट्रांसफॉर्मेशन दूसरा और ट्रांसडक्शन तीसरा। कॉन्जुगेशन, ट्रांसफॉर्मेशन एंड ट्रांसडक्शन, सिर्फ दो दो लाइन है। एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए ट्रांसफर हो गया। एक बैक्टीरिया था, उस बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया में डीएनए ट्रांसफर होगा, लेकिन कैसे ट्रांसफर होगा? एक ट्यूब की हेल्प से। एक ट्यूब की हेल्प से यहां पर डीएनए मॉलिक्यूल यहां ट्रांसफर हो गया। ये इसका बाकी डीएनए अलग से मौजूद है। ये हो गया ट्रांस कॉन्जुगेशन। ट्रांसफॉर्मेशन, एक बैक्टीरिया से दूसरे बैक्टीरिया ने एक डीएनए मॉलिक्यूल एब्जॉर्ब कर लिया, ट्रांसफॉर्मेशन। क्लास ट्वेल्थ के एक टॉपिक में बहुत डिटेल में ये है। ट्रांसडक्शन की मैं बात करती हूँ। एक बैक्टीरिया है, उस बैक्टीरिया के ऊपर कोई वायरस आके चिपक गया और वायरस ने अपना जेनेटिक मटेरियल इस बैक्टीरिया के अंदर दे दिया और इस बैक्टीरिया ने उस जेनेटिक मटेरियल को एब्जॉर्ब को अपने डीएनए के साथ में या अपने जेनेटिक मटेरियल के साथ में मिला दिया, ट्रांसडक्शन। ये दोनों प्रोसेसेस डिटेल में क्लास ट्वेल्थ के अंदर भी पढ़े जाएंगे। और हमने देख लिया क्या रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया। अब हम मोनेरा को आगे फर्दर क्लासिफाई करके स्टडी करते हैं।
ठीक है, हम लोगों ने रिप्रोडक्शन इन बैक्टीरिया देख लिया। अब हम आगे बढ़ते हैं और बैक्टीरिया का क्लासिफिकेशन समझते हैं। बैक्टीरिया को डिवाइड किया गया दो मेजर क्लासेस में, एक का नाम है आर्की बैक्टीरिया, एक का नाम है you bacteria. Archi शब्द ही प्रिमिटिव है, पुराना है। आर्कियोलॉजिकल डिपार्टमेंट, पुरातत्व विभाग, चूंकि पुरानी बिल्डिंग्स और हड़प्पा वगैरह की खुदाइयां करता है, राइट। You bacteria उनमें से कंपैरेटिवली एडवांस्ड बैक्टीरिया होते हैं। तो हम सबसे पहले आर्की बैक्टीरिया को समझते हैं। मैंने तुम्हें क्या बोला, आर्की शब्द का मतलब है प्रिमिटिव। तो ये प्रिमिटिव बैक्टीरिया है और इनको मैं प्रिमिटिव क्यों कह रही हूँ, क्योंकि इस अर्थ पर सबसे पहले जब लाइफ आई थी तो वो यही बैक्टीरिया थे। They are the most primitive life form on earth, they are the first life forms on earth. Earth पर आने वाले पहले लाइफ फॉर्म्स हैं। अब देखो जरा भैया, उस टाइम पर अर्थ का क्लाइमेट बहुत डेंजरस था, बहुत हार्श था, बहुत रफ था। उस टाइम पर भी ये लोग सरवाइव करते थे और ये आज भी हमें मिलते हैं और ऐसे ही हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस पर मिलते हैं। तो मैं नेक्स्ट पॉइंट बोलूंगी, they are found in harsh climatic conditions. तो मेरे दिमाग में क्वेश्चन आया कि इतने हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस पर ये सरवाइव कैसे कर पा रहे हैं? कुछ ना कुछ तो इनके अंदर ऐसा होगा जिसके कारण ये इतनी डेंजरस सिचुएशन में भी सरवाइव कर पा रहे हैं जहां पर नॉर्मली कोई लाइफ एग्जिस्ट नहीं करती। तो हाँ, है ना ऐसा, बिल्कुल है। इनका अंदर स्पेशल सेल वॉल स्ट्रक्चर होता है, स्पेशल सेल वॉल स्ट्रक्चर। और ये सेल वॉल स्ट्रक्चर क्या करता है, इनेबल्स करता है, enables archaebacteria, enables archaebacteria to survive, enables archaebacteria to survive harsh climatic conditions, harsh climatic conditions को सर्वाइव करने में हेल्प करता है। ठीक है, और इन्हीं हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस के अकॉर्डिंग हमने आर्की बैक्टीरिया को तीन कैटेगरीज में डिवाइड किया है। तो अपने नोटबुक में जहां पर भी नोट्स बना रहे हो, नोटबुक को टेढ़ा करो और टेढ़ा करके टेबल बना लो। आर्की बैक्टीरिया के हम टाइप्स पढ़ने वाले हैं।
सीधा है, ठीक है। चलो, सबसे पहला आया थर्मो एसिडोफिल्स। थर्मो एसिडोफिल्स दिख रहा है तुमको नाम? चलो, थर्मो एसिडोफिल्स पहले बैक्टीरिया, दूसरे का नाम है हेलोफाइल्स और तीसरे का नाम है हेलोफाइल्स और तीसरे का नाम है मिथेनोजेंस। तो थर्मो एसिडोफिल्स, हेलोफाइल्स, मिथेनोजेंस। सबसे पहले हम इनके हैबिटेट की बात करते हैं। थर्मो की बात करो जरा, देखो थर्मो मतलब थर्मल, थर्मल मतलब high temperature, up to, up to 80 to 100 degree Celsius तक भी ये बैक्टीरिया देखने को मिलते हैं। एसिडो शब्द का क्या मतलब है? एसिडो शब्द मतलब एसिड से आया है, यानी कि लो पीएच होगा, यानी कि अप टू 2 टू 3, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो कि गर्म पानी में मिलते हैं और ऐसी जगह जहां पर एसिडिक एनवायरनमेंट है, थर्मो एसिडोफिल्स उनका नाम पड़ गया। High temperature and acidic conditions, यहां पर हाई टेम्परेचर के साथ साथ में लो पीएच की जगहों पर ये मिलेंगे। एग्जाम्पल है hot sulphur springs. Hot sulphur springs में आपको ये बैक्टीरिया मिलते हैं, गर्म पानी होता है, सल्फर भी प्रेजेंट होता है, हॉट सल्फर स्प्रिंग्स। दूसरा आ गया हेलोफाइल्स। हेलो मतलब सेलाइन, ये एक्सट्रीमली, एक्सट्रीमली सॉल्टी एरियाज में मिलते हैं, जहां पर बहुत एक्सट्रीम सॉल्ट मौजूद है, जैसे कि कुछ होता है हाइपर सेलाइन लगून्स, जहां पर जैसे कि Dead Sea extreme salty condition है, ऐसी ही अलग-अलग जगहों पर जहां पे नॉर्मली कोई लाइफ नहीं होती वहां पर हेलोफाइल्स मिलते हैं। और मिथेनोजेंस का नाम क्यों पड़ा मिथेनोजेंस? क्योंकि दे आर मिथेन, मिथेन के ब्रैकेट में मैं लिख देती हूं C H four, methane producing bacterias होते हैं।
मिथेन्स का ये प्रोडक्शन करते हैं। बेटा ये मिलते कहाँ पर हैं? ये आपको देखने को मिलते हैं मार्शी एरियाज में। इनका हैबिटेट है एक तो मार्शी एरियाज, और गाय को देखा है वो खा चा, चारा चढ़ लेती है, फिर बैठ जाती है, फिर जुगाली करती रहती है, है ना। उन, उन ऐसे एनिमल्स को हम र्यूमिनेंट कहते हैं क्योंकि इनके स्टमक में एक स्पेशल लोकेशन होती है र्यूमिन, वहां पर भी मिथेनोजेंस मौजूद होते हैं। तो इन स्टमक ऑफ रूमिनेंट्स ये वहां पर क्या करते हैं? सेल्यूलोज का डाइजेशन वहां पर ये परफॉर्म करते हैं। तो इनका काम वहां पे क्या हो गया? Cellulose digestion. प्लांट खाते हैं ना, ये कच्चा पेड़ खा रहे हैं, पेड़ों में सेल्यूलोज होता है, उसको डाइजेस्ट करने के लिए स्पेशल बैक्टीरियाज चाहिए, वो बैक्टीरियाज आपको इन रूमिनेंट्स के अंदर मिलेंगे, मिथेनोजेंस उनका नाम हो गया। हमारे अंदर वर्मीफॉर्म अपेंडिक्स होता है, लार्ज इंटेस्टाइन में एक छोटी फिंगर लाइक प्रोजेक्शन, जो कि हमारी बॉडी में वेस्टिजियल ऑर्गन है, किसी काम की नहीं होती है। लेकिन अगर मैं बैक्टीरिया की बात करूं, सॉरी अगर मैं रूमिनेंट्स की बात करूं तो उसके अंदर वो एक्टिव होती है। क्लियर? तो ये, ये काम करते हैं, ये मिथेन प्रोडक्शन करते हैं। मिथेन को हम बायोगैस कहते हैं, इसीलिए ये बायोगैस फर्मेंटर्स में काम आते हैं, बायोगैस फर्मेंटर्स में काम आते हैं। गांव में नया सिस्टम डेवलप किया जा रहा है जिसमें जो गाय वाय का गोबर होता है उसको लिया जाता है। इसमें एक चीज और लिखनी है, काऊ डंग में भी ये मिलते हैं, ठीक है, आप नोट कर लेना। तो ये क्या करते हैं, जो गाय का गोबर होता है उसको इकट्ठा करते हैं, बड़े-बड़े वेसल्स में उस गोबर को भर देते हैं और इन मेथानोजेंस की ग्रोथ कराते हैं। ये मेथानोजेंस जब ग्रो करते हैं, डेवलप होते हैं, उस टाइम पर ये मीथेन गैस प्रोड्यूस करते हैं, उसी को हम बायोगैस कहते हैं। और ये बायोगैस बहुत अच्छी है अगर हमें कोई सब्सटेंस को यूज़ करना है, अगर हमें, अ, जैसे एलपीजी है, सीएनजी है, उससे ज़्यादा बढ़िया गैस बायोगैस है। तो क्या बढ़िया काम हुआ, जो वेस्ट था वो वेस्ट हमने यूज कर लिया, उस वेस्ट को बहुत बढ़िया तरीके से ठिकाने लगाया, उससे बायोगैस बनाई, जो कि लेस, जिसको कहते हैं ना, जो कि लेस पॉल्यूटेंट है, जो कि कम पोल्यूशन कॉज करती है। और तीसरी बात, यहाँ पे जो बचा कुचा वेस्ट होता है वो बहुत गजब का फर्टिलाइजर होता है, उसे खेतों में डाल दो, आपकी फसल बढ़िया हो जाएगी। ये सब इसके फायदे हैं मेथानोजेंस के, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट बात मेथानोजन के बारे में जो हमें लिखनी है कि they are anaerobic bacterias.
ये एनएरोबिक बैक्टीरिया है, ये कभी भी ऑक्सीजन की प्रेजेंस में नहीं दिखेंगे। ऑक्सीजन आएगी तो ये मर जाएँगे, खत्म हो जाएँगे। और ये हमने पढ़ा किसके बारे में? एसिडोफिल्स के, आर्की बैक्टीरिया के बारे में। तीन टाइप हो गई, thermo acidophiles, halophiles and methanogens. Clear हुआ? ये था आर्की बैक्टीरिया। अब हम you bacteria की बात करते हैं। You bacteria यानी कि कंपैरेटिवली एडवांस्ड बैक्टीरियाज हैं, और उसमें सबसे पहले हम ब्लू ग्रीन एल्गी के बारे में स्टडी करने की कोशिश करते हैं। अगर स्टूडेंट्स मैं ब्लू ग्रीन एल्गी की बात करूँ तो इस ब्लू ग्रीन एल्गी का एक दूसरा नाम भी है, विच इज साइनोबैक्टीरिया। क्या नाम है? साइनोबैक्टीरिया। अब दिमाग में क्वेश्चन आता है कि ये सारे नाम इसके क्यों हैं? देखो, मैं हमेशा कहती हूँ बायो में नाम पता है तो काम पता है, नाम पता कर लो काम आसानी से समझ में आ जाएगा। इसका नाम साइनोबैक्टीरिया इसीलिए पड़ा क्योंकि इसके अंदर एक पिगमेंट होता है जो कि इसे ब्लू कलर प्रोवाइड करने लग जाता है। साइनो शब्द जब भी आ जाए मतलब है ब्लू, तो ये ब्लू कलर्ड बैक्टीरिया है। ये हो गया इसका एक बात। अब दूसरी बात करते हैं जरा, इसका नाम साइन, इसका नाम ब्लू ग्रीन एल्गी क्यों है? दूसरा नाम क्या है इसका? Blue green algae. देखो एल्गी, अगर मैं बात करूँ तो ब्लू कलर क्यों आया? पिगमेंट के कारण। रेड कलर, ग्रीन कलर क्यों आया? अगेन पिगमेंट के कारण। पर हमने इसको एल्गी क्यों बोला, ये बात हम समझते हैं, जरा समझिए ध्यान से। टू Kingdom क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग वो सारे ऑर्गेनिजम्स जिसमें सेल वॉल मौजूद होती है वो सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स प्लांट कहलाए जाते हैं। तो प्लांट के अंदर एक क्लास है एल्गी, उस क्लास के अंदर हम पहले इस बैक्टीरिया को रखा करते थे और ये ब्लू और ग्रीन दोनों कलर शो करता है, नाम पड़ गया ब्लू ग्रीन एल्गी। क्या कह रही हूँ मैं, नाम पड़ा है ब्लू ग्रीन एल्गी। क्यों? क्योंकि इसके अंदर ब्लू और ग्रीन कलर के पिगमेंट्स मौजूद होते हैं। एल्गी क्यों बोला? क्योंकि टू Kingdom क्लासिफिकेशन के अकॉर्डिंग जिसमें सेल वॉल है वो प्लांट, तो इसके अंदर सेल वॉल होती है, तो ये प्लांट्स, प्लांट्स में भी क्लास एल्गी के अंदर इसको रखा गया, इसीलिए नाम पड़ गया ब्लू ग्रीन एल्गी। पर बाद में ये प्रोकैरियोट्स निकले, ब्लू कलर के प्रोकैरियोट्स, नाम पड़ गया ब्लू साइनोबैक्टीरिया। इतना क्लियर हुआ? तो यहाँ पर हम लिख देते हैं अर्लियर earlier placed under algae, earlier placed under algae. Am I clear? ये बात समझ में आई? ठीक है, चलिए अब कुछ और बात करते हैं, जरा ध्यान से हम इसको देखते हैं, समझ, समझते हैं। अगर मैं साइनोबैक्टीरिया की बात करूं तो ये ब्लू कलर्ड बैक्टीरिया है, यानी कि कोई ना कोई एक पिगमेंट है जिसके कारण ये इनका कलर ब्लू है। और अगर हम उस पिगमेंट के बारे में लिखें तो उस पिगमेंट का नाम है, क्या नाम है उस पिगमेंट का? उस पिगमेंट का नाम है फाइकोसाइनिन। फाइकोसाइनिन। जरा देखिए, साइनिन शब्द का मतलब होता है ब्लू और फाइको शब्द हम एल्गी के लिए यूज करते हैं। तो अगेन एक ब्लू कलर की एल्गी हम बोल देंगे ब्लू ग्रीन एल्गी। पिगमेंट जो ब्लू कलर दे रहा है फाइकोसाइनिन, उसका नाम पड़ गया। एम आई क्लियर? ठीक है, अब ग्रीन कलर भी पिगमेंट के कारण आया होगा, तो एक पिगमेंट तो मैंने देखा फाइकोसाइनिन। दूसरा इसका अगर मैं पिगमेंट की बात करूं तो यहां पर आपको क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो क्लोरोफिल वगैरह के कारण ग्रीन, फाइकोसाइनिन के कारण ब्लू कलर आता है। और ये है ब्लू ग्रीन एल्गी का एक बेसिक इंट्रोडक्शन। ठीक है, अगर मैं हैबिटेट की बात करूं बेटा तो ब्लू ग्रीन एल्गी है ना, एल्गी हमेशा रहती है मॉइस्ट कंडीशन पे, पानी के अंदर रह सकती है, ये पहली बात तो। दूसरी बात ये आपको देखने को मिल सकती है <clears throat> डैम सॉइल में, जैसे गीली मिट्टी होती है, इन सब जगहों पे आपको ये देखने को मिलेगी। अब मेरे दिमाग में क्वेश्चन आया कि एक एल्गी की अगर मैं नाम ले रही हूं, मैंने बोला एल्गी, मैंने बोला काई, ये सब चीजों से तुम्हारे दिमाग में पहली इमेज क्या बनती है? सोचिए, क्या आपके दिमाग में यही इमेज बन रही है कि एक वाटर बॉडी है? मैं मेरी इमेज बना रही हूँ जो मेरे दिमाग में आती है। एक वाटर बॉडी है जो ऊपर से एकदम ग्रीन हो रखी है क्योंकि वहां पर काई जम गई है, पॉल्यूशन हो गया है, ऐसा कुछ। हम इसको वाटर ब्लूम कहते हैं और ब्लू ग्रीन एल्गी भी वाटर ब्लूम कॉज करती है। तो blue green algae also causes water bloom. Water मतलब पानी के अंदर, ब्लूम मतलब बहुत ज्यादा एक्सेसिव ग्रोथ हो गई है पानी के अंदर। यहां पर हम बोलेंगे एक्सेसिव ग्रोथ। पानी के अंदर बहुत एक्सेसिव ग्रोथ अगर हो जाए, हम उसको ब्लू ग्रीन एल्गी, हम बोलेंगे कि ब्लू ग्रीन एल्गी ने वाटर ब्लूम कर दिया है। एम आई क्लियर? इतना समझ में आया? ठीक है, चलिए अब हम और कुछ बात करते हैं। और सबसे पहले तो मैं ब्लू ग्रीन एल्गी की फॉर्म्स बताती हूँ। Life forms of blue green algae. क्या बोल रही हूं मैं? Life forms of blue green algae. बेटा ब्लू ग्रीन एल्गी मुझे तीन फॉर्म में एग्जिस्ट होती हुई दिखी। कितनी फॉर्म्स में? तीन फॉर्म्स में एग्जिस्ट होती हुई दिखी। कौन कौन सी ये फॉर्म्स हैं जरा देखें। या तो ऐसा हो सकता है, लाइफ फॉर्म्स मतलब कैसे कैसे दिख रही है, या तो मुझे ब्लू ग्रीन एल्गी अकेले दिखेगी। अगर वो अकेले दिख रही है मैं बोलूंगी कि यूनिसेल्यूलर है। हो सकता है कई सारे ब्लू ग्रीन एल्गी एक साथ रह रहे हैं, कॉलोनी में रह रहे हैं, कॉलोनियल फॉर्म हो जाएगी। या फिर कई सारे ब्लू ग्रीन एल्गी हैं एक साथ रह रहे हैं लेकिन धागे की फॉर्म में, हम उसे फिलामेंटस फॉर्म कहते हैं। रुक जाओ अभी, जरा देखो मेरे साथ जुड़े रहो। फिलामेंटस, अभी मैं इसका मतलब समझाए देती हूं तुम लोगों को कि कॉलोनियल, फिलामेंटस और यूनिसेल्यूलर का क्या मतलब है। अगर एक ब्लू ग्रीन एल्गी आपको अकेले दिखे यूनिसेल्यूलर, कई सारे हैं लेकिन इस तरीके से धागे की फॉर्म में है फिलामेंटस, कई सारे हैं लेकिन इस फॉर्म में एक दूसरे के साथ एग्जिस्ट कर रहे हैं कॉलोनियल। ठीक है, इतना समझ में आया? जरा सुनिए, एग्जाम्पल्स भी बताए देती हूँ। यूनिसेल्यूलर ब्लू ग्रीन एल्गी का एक एग्जाम्पल याद कर लो, स्पाइरुलिना। स्पाइरुलिना पता है मुझे तो बहुत अच्छा लगता है, पता नहीं क्यों, क्योंकि इसकी एक कहानी सुनी है मैंने, वो मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगती है। एस्ट्रोनॉट्स जो स्पेस में जाते हैं उनको खाना तो ऑब्वियसली लेके जाते होंगे। क्या लगता है तुम्हें क्या लेके जाते होंगे? दाल चावल, बन-, ब-, बटर पनीर मसाला, तंदूरी चिकन, ऐसा कुछ लेके जाते हैं? इतना तो स्पेस ही नहीं है भाई, क्या करेंगे? ये टैबलेट्स की फॉर्म में स्पाइरुलिना एल्गी को लेके जाते हैं, क्योंकि ये बहुत एक्सेसिव प्रोटीन्स प्रोड्यूस करती है, तो उनके बॉडी की प्रोटीन रिक्वायरमेंट्स फुलफिल होती रहें उसके लिए ये स्पाइरुलिना को लेके जाते हैं। तो इस, अ, यूनिसेल्यूलर में एक एग्जाम्पल आ गया स्पाइरुलिना। फिलामेंटस में एक एग्जाम्पल मैं आप लोगों को लिखवाती हूँ नॉस्टॉक, और कॉलोनियल में एक एग्जाम्पल हम लिखवाते हैं एनाबीना।
ये जो कॉलोनियल फॉर्म है ना बेटा, इस कॉलोनियल फॉर्म के चारों तरफ एक कवरिंग मौजूद होती है, एक जिलेटिनस कवरिंग। चेप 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 चेप, इस तरीके की एक कवरिंग मौजूद होती है, जिलेटिनस कवरिंग, जिलेटिनस कवरिंग मौजूद होती है। ये आपको देखने में चिपचिपी सी लगेगी due to the presence of this gelatinous covering. ये हो गए तीन forms of blue green algae. एक बार जरा इसके मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात कर लें। किसकी बात कर लें? मोड ऑफ न्यूट्रिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। ब्लू ग्रीन एल्गी फोटोसिंथेसिस करता है। Blue green algae shows photosynthesis. Photosynthesis तुम बोलोगे इसमें ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है? इसी को मैं फिर से लिखती हूं। इट शोज, एक minute, it shows oxygenic photosynthesis. Oxygenic शब्द का क्या मतलब है? देखिए एक्चुअली में जब इस अर्थ पे लाइफ का फॉर्मेशन हुआ था उस टाइम पर पहले तो बहुत हार्श क्लाइमेटिक कंडीशन थी, फिर आर्की बैक्टीरिया आए, धीरे धीरे वो रहने लगे, एवोल्यूशन हुआ, फिर कई सारे बैक्टीरियाज आते चले गए, फिर आए ब्लू ग्रीन एल्गी। इन्होंने सबसे पहले ऐसा फोटोसिंथेसिस किया जिससे ऑक्सीजन इवॉल्व हुई, फिर वो ऑक्सीजन ऊपर एटमॉस्फेयर में गई, यूवी रेज ने एक्ट किया, ओजोन लेयर का फॉर्मेशन हुआ। तो सबसे पहले ऐसा फोटोसिंथेसिस जिसमें ऑक्सीजन रिलीज हो वो ब्लू ग्रीन एल्गी ने किया था, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस। एक ऐसा फोटोसिंथेसिस जिसके अंदर ऑक्सीजन रिलीज हो गई। बहुत जरूरी था ये स्टेप हमारे एवोल्यूशन के लिए, क्योंकि इसी के बाद एटमॉस्फेयर का फॉर्मेशन हुआ और अर्थ हमारी रहने लायक बन गई। तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन हमने देखा इसका, और अब हम देखेंगे क्या, अब हम देखेंगे इसका स्ट्रक्चर। मैं आप लोगों को एक स्ट्रक्चर और एक, एक ही डायग्राम बता रही हूं, उसी को आपको अच्छे से देखना है। वो है नॉस्टॉक ब्लू ग्रीन एल्गी का। तो इस तरीके से नॉस्टॉक एल्गी मौजूद होती है। ये लीजिए, ये हम नॉस्टॉक एल्गी का स्ट्रक्चर बना रहे हैं। अगर मैं इसकी बात करूं तो यहां पर इसके चारों तरफ एक कवरिंग मौजूद होगी, एक अगेन एक ऐसी कवरिंग मौजूद होगी जो इसको थोड़ा सा चिपचिपा बना देगी। म्यूसिलेजिनस कवरिंग इसमें मौजूद होती है। तो ये हम इसके चारों तरफ म्यूसिलेजिनस कवरिंग बना रहे हैं, ठीक है। ये हो गई म्यूसिलेजिनस की कवरिंग। डन, ठीक है, फाइन। कुछ और बातें भी देखते हैं, एक मिनट। ये मैं क्या बना रही हूं बेटा? ये मैं कुछ नहीं, क्लोरोप्लास्ट दिखा रही हूं आप लोगों को। क्लोरोप्लास्ट का स्ट्रक्चर थोड़ा सा मैं आप लोगों को यहाँ पे दिखा रही हूं। ये लें, ठीक है। तो मैंने क्या-क्या बताया कि हमने अभी तक क्या-क्या चीजें बना ली हैं। हमने ये देखा कि इसके बाहर की तरफ एक म्यूसिलेजिनस कवरिंग होती है और मैंने आपको इसमें क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स वगैरह भी दिखा दिए। इसके अंदर प्रॉपर्ली क्लोरोप्लास्ट तो होगा नहीं क्योंकि ऑब्वियसली एक प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, लेकिन क्लोरोफिल मॉलिक्यूल्स इसके अंदर मौजूद होते हैं। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो मैंने इसमें सारी सेल्स में ऐसा नहीं किया है, कुछ सेल बीच में छोड़ दी हैं। एनी पर्टिकुलर रीजन? कुछ ना कुछ रीजन तो होगा ही अगर मैंने ये काम किया है तो। यस, यहाँ पर पर्टिकुलर रीजन है। यहाँ पर कुछ सेल्स एम्प्टी सेल्स होती हैं जो कि थिक वॉल्ड होती हैं। एम्प्टी थिक वॉल्ड सेल्स होती हैं कुछ एम्प्टी थिक वॉल्ड सेल्स यहाँ पर मौजूद होती हैं। ये लीजिए, एम्प्टी थिक वॉल्ड सेल्स हम यहाँ पे बना के बता रहे हैं। ये लो, ये जो स्पेसिफिक सेल्स हैं बच्चा, इन सेल्स का नाम होता है हेटेरोसिस्ट। इन सेल्स का क्या नाम बोल रही हूं मैं? Heterocyst cells. Heterocyst. देखो सिस्ट, स्पोर, ये शब्द जब भी आए मतलब थिक वॉल मौजूद होगा। क्या बोल रही हूं मैं? थिक वॉल मौजूद होगी। एक सेकेंड, क्या हो गया भाई, हैंग कर गए क्या? पढ़ाना है अभी मुझे और वे आ गया, आ गया, चलो ठीक है, thank God. Heterocyst thick walled cells हैं। ये थिक वॉल्ड क्यों है? क्योंकि ये, इसको मैं एक और बात लेके देती हूँ, एनसीईआरटी ने बोला है कि ये स्पेशलाइज्ड सेल्स हैं। ऑब्वियसली स्पेशलाइज तो होंगी क्योंकि बाकी सबसे अलग है, बाकी सब में क्लोरोफिल है, इसके अंदर नहीं है क्लोरोफिल, थिक वॉल भी है, पर ऐसा क्यों है? क्योंकि ये हेल्प करती हैं, they helps in nitrogen fixation. Nitrogen fixation में हेल्प करती हैं। नाइट्रोजन फिक्सेशन पता है आपको क्या होता है? एटमॉस्फेयर से जो भी नाइट्रोजन है वो नाइट्रोजन हम डायरेक्टली एब्जॉर्ब नहीं कर सकते, डजेंट मैटर एटमॉस्फेयर में कितना हाई परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन हो। क्या बोला मैंने? एटमॉस्फेयर में बहुत हाई परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन है, लेकिन उससे सीधी सीधी ऑक्सीजन हम एब्जॉर्ब नहीं कर सकते क्योंकि वो इनर्ट है। नेचर ने एक एंजाइम बनाया, नाइट्रोजनेस एंजाइम, जो कि नाइट्रोजन के उस इनर्ट मॉलिक्यूल को N2 को तोड़ सकता है। पर ये एंजाइम उसने सबने को नहीं दिया, ये एंजाइम उसने कुछ ही ऑर्गेनिजम्स को दिया जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम करते हैं। ये जो मैं डायग्राम बना रही हूँ ये किसका है? नॉस्टॉक। ये है नॉस्टॉक का डायग्राम। कुछ ब्लू ग्रीन एल्गी, कुछ और बैक्टीरियाज, ये स-, ऐसे कुछ ही ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि नाइट्रोजन फिक्सेशन का काम कर सकते हैं, बाकी लोग ये काम नहीं कर सकते। अब ये जो नाइट्रोजनेस एंजाइम है ये ऑक्सीजन की प्रेजेंस में काम नहीं कर सकता, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में ये इनएक्टिव हो जाएगा, बर्बाद हो जाएगा, किसी काम का नहीं रहेगा। और अगर मैं चाहती हूँ कि ये एंजाइम नाइट्रोजन फिक्सेशन करे तो मुझे ऑक्सीजन गायब करनी है, इसीलिए ये थिक वॉल्ड हो गए हैं ताकि इम्परमिएबल हो जाए ऑक्सीजन के। दे, अम, ये क्यों हो गए हैं ऐसा? ताकि they become impermeable to air. To air बोलो या ऑक्सीजन बोलो, कुछ भी बोलो, ऑक्सीजन नहीं आना चाहिए बस। ऑक्सीजन नहीं आएगा और ये अपना काम नहीं कर पाएंगे, सॉरी ये ऑक्सीजन नहीं आएगा तभी नाइट्रोजनेस एंजाइम अपना काम कर पाएगा। क्लियर हुआ? ये था नॉस्टॉक का डायग्राम जो कि एनसीईआरटी में बना हुआ है। It is very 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 important.
अब मैं बस एक और क्लास ऑफ बैक्टीरिया आपको बताने वाली हूं जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा। क्या नाम है? माइकोप्लाज्मा। हमने आर्की बैक्टीरिया देखे, उसके तीन टाइप्स देखे, मेथानोजेंस, हेलोफाइल्स, थर्मोएसिडोफिल्स। फिर हमने ब्लू ग्रीन एल्गी देखा और अब हम माइकोप्लाज्मा देखते हैं। माइकोप्लाज्मा को बेटा हम स्मॉलेस्ट नोन सेल है भाई, ये स्मॉलेस्ट नोन सेल, सबसे छोटी सेल है। एक चैप्टर पढ़ाऊंगी मैं सेल, उसके अंदर मैं इसका साइज भी आपको बताऊंगी, तभी रिवील करूंगी, अभी नहीं कर रही हूं। तो ये स्मॉलेस्ट नोन सेल है जो हमें पता है। इस कैटेगरी में जो सबसे फेमस ऑर्गेनिज्म है उसका नाम है पीपीएलओ। क्या नाम है? PPLO, which is pleuro, pleuro pneumonia, pleuro pneumonia like organism, pleuro pneumonia like organism PPLO। ये एक डिजीज कॉज करता है कैटल्स के अंदर, प्लूरोनिमोनिया डिजीज हम उसे कहते हैं। ये जो पीपीएलओ है ना बेटा, ये पीपीएलओ से ही हमें इस कैटेगरी के बारे में सबसे पहले पता चला था। सबसे पहले साइंटिस्ट ने इसी ऑर्गेनिज्म को डिस्कवर किया था। अब उन्होंने इस कैटेगरी की सबसे स्पेशल बात क्या देखी कि इसके अंदर सेल वॉल नहीं होती है। यहां पर these cells lack cell wall, in cells के अंदर सेल वॉल मौजूद नहीं होती है। क्या बोला मैंने? इनके अंदर सेल वॉल मौजूद नहीं होती है। स्मॉलेस्ट नोन सेल है। एग्जाम्पल हो गया पीपीएलओ। एक और स्पेशल बात इसकी बताती हूँ कि ये वैसे तो एरोबिक है, लेकिन it can survive without oxygen. It can survive without oxygen. वैसे तो ये एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, लेकिन जैसे तुम और मैं हैं, अगर हमारे सामने से ऑक्सीजन हटा दो तो हम मर जाएंगे, लेकिन ये फिर भी सर्वाइव कर सकते हैं। It can survive without oxygen. और इसकी सबसे स्पेशल बात, जैसे मैंने बताया पीपीएलओ, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, जो कि दूसरे ऑर्गेनिज्म में कैटल्स के अंदर बीमारी कॉज करता है प्लूरोनिमोनिया की। तो क्या मैं ऐसा कह दूं कि it is pathogenic It is pathogenic to various, it is pathogenic to various plants and animals. बीमारियां ये कॉज करता है। पैथोजेनिक मतलब डिजीज कॉजिंग। किसी को कंफ्यूजन हो तो हम यहाँ पे लिख भी देते हैं, पैथोजेनिक शब्द का मतलब है डिजीज कॉजिंग, बीमारियां कॉज करता है ये पैथोजेनिक बैक्टीरिया है। और इसका पता है एक और नाम है, एनसीईआरटी में भले ही ना दिया हो, मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगता है इसीलिए मैं सबको बताती हूँ। इसको हम कहते हैं joker, joker of plant kingdom. Joker of plant kingdom भी हम इसको कहते हैं। भाई जोकर क्यों कह रहे हो तुम इसको, पहले तो ये बता दो। अरे भाई इसके अंदर सेल वॉल तो मौजूद है नहीं, तो ये अपना शेप और साइज बदलता रहता है, अपना स्ट्रक्चर बदलता रहता है, और इसीलिए हमने इसका नाम रख दिया, हमने इसका नाम रख दिया जोकर ऑफ प्लांट किंगडम। ए कहाँ गया? ठीक है, तुम्हें दिख रहा है ना, जोकर ऑफ प्लांट किंगडम भी हम इसको कहते हैं। क्लियर हुआ? और इसके साथ स्टूडेंट्स हमारा किंगडम मोनेरा भी फिनिश हो गया। चलिए एक बार हमने जो भी पढ़ा उसको हम फटाफट रिवाइज करते हैं। हमने सबसे पहले पढ़ा क्लासिफिकेशन सिस्टम, एरिस्टोटल ने शुरू किया था। प्लांट्स को डिवाइड किया किसमें? ट्री, हर्ब्स एंड श्रब्स में। एनिमल्स को डिवाइड किया किसमें? Red blooded and non red blooded. फिर साइंटिस्ट आए कार्लस लीनियस, उन्होंने टू किंगडम क्लासिफिकेशन दे दिया, plants and animal. Cell wall है तो प्लांट, सेल वॉल नहीं है तो एनिमल्स। फिर आए अर्नस्ट हैकल, उन्होंने दिया थ्री किंगडम क्लासिफिकेशन, प्लांट और एनिमल के बाद नेक्स्ट किंगडम बताया किंगडम प्रोटिस्टा। कोपलैंड ने दिया four kingdom classification, plant, animal, protista और मोनेरा। आ गए R H Whittaker five kingdom classification लेकर। फिर एक साइंटिस्ट और आए कार्ल वूज, जिन्होंने थ्री डोमेन सिस्टम या सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन दिया। आर एच विटाकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन की बात करें, ऐसा ऑर्गेनिज्म जो कि प्रोकैरियोट है मोनेरा में डाल दो, यूकैरियोट है लेकिन यूनिसेल्यूलर है प्रोटिस्टा में डाल दो, यूकैरियोट है तो मल्टीसेल्यूलर है तो उसके मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करने लग जाओ। अगर ऑटोट्रॉफिक है प्लांट, हेटेरोट्रॉफिक है और डीकम्पोजिशन का काम करता है, काइटिन की सेल वॉल है, फंगस। हेटेरोट्रॉफिक है, मल्टी सेल्यूलर है, यूकैरियोट है, कंज्यूमर है एनिमल, सेल वॉल एब्सेंट है एनिमल। फिर हमने Kingdom मोनेरा को पढ़ना शुरू किया। हमने सबसे पहले देखा कि बैक्टीरिया इसके सोल मेंबर्स होते हैं, ये हर जगह पाए जाते हैं। बहुत सिंपल सा स्ट्रक्चर है लेकिन बहुत ही कॉम्प्लेक्स इनका बिहेवियर है। बहुत ही अलग-अलग तरीके की मेटाबॉलिक डाइवर्सिटीज ये ऑर्गेनिज्म शो करते हैं। उसके बाद में हमने देखा कि <clears throat> सबसे इसका मोड ऑफ न्यूट्रिशन हमने देखा, ऑटोट्रॉफिक भी है, हेटेरोट्रॉफिक भी है, कीमोसिंथेटिक भी है, फोटोसिंथेटिक भी है, अलग-अलग तरीके के मोड ऑफ न्यूट्रिशन शो करते हैं। इसको क्लासिफाई किया आर्की बैक्टीरिया एंड यू बैक्टीरिया के अंदर। आर्की बैक्टीरिया की अगर मैं बात करूं तो आर्की बैक्टीरिया प्रिमिटिव ऑर्गेनिजम्स हैं, बहुत पहले हमें देखने को मिले थे, हार्श क्लाइमेटिक कंडीशंस में पाए जाते हैं, जैसे कि मार्शी एरियाज में पाए जाने वाले मेथेनोजेंस, गर्म गर्म एसिडिक वाटर में पाए जाने वाले थर्मो एसिडोफिल्स, सॉल्टी कंडीशन में पाए जाने वाले हेलोफाइल्स। यू बैक्टीरिया अलग-अलग हो सकते हैं, हमने तो सिर्फ दो पढ़े हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी और माइकोप्लाज्मा। एल्गी की तरह थे, यानी कि वाटर में पाए जाते थे, वाटर ब्लूम कॉज कर देते थे, बहुत एक्सेसिव ग्रोथ कर देते थे। उसके अलावा ब्लू कलर था क्योंकि फाइकोसाइनिन जैसा पिगमेंट मौजूद था, नाम पड़ गया ब्लू ग्रीन एल्गी। ये अकेले रह सकता है, ये धागे की फॉर्म में कई सारी सेल्स रह सकती हैं या कई सारी सेल्स एक साथ गुच्छे की फॉर्म में, कॉलोनी की फॉर्म में रह सकती हैं। अलग-अलग लाइफ फॉर्म्स हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की अगर मैं बात करूं तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन इसका फोटोसिंथेसिस है, ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस, ऐसा फोटोसिंथेसिस जो कि ऑक्सीजन रिलीज कर दे। और फिर आए माइकोप्लाज्मा, स्मॉलेस्ट नोन सेल है, सेल वॉल एब्सेंट होता है, प्लूरोनिमोनिया लाइक ऑर्गेनिजम्स, हाँ इसका एग्जाम्पल है जो कि एक डिजीज करता है प्लूरोनिमोनिया की। अब सिंस इसमें सेल वॉल नहीं है, हमने इसको जोकर ऑफ प्लांट Kingdom बोला क्योंकि ये लाइफ फॉर्म्स इसकी थोड़ी थोड़ी चेंज होती रहती है, शक्ल सूरत थोड़ी थोड़ी बदलती रहती है। प्लांट्स और एनिमल्स दोनों में बीमारी कॉज करता है, pathogenic to various plants and animals. Clear हुआ? एंड विद दिस स्टूडेंट्स हम आज का ये लेक्चर यहाँ पे खत्म करेंगे। हमने आज के लेक्चर में एक नया टॉपिक पढ़ा, biological classification. एक लेक्चर आज हमने इसका किया है, एक पार्ट हमने इसका आज फिनिश किया है, एक पार्ट बाकी है जो कि हम नेक्स्ट लेक्चर में पूरा करेंगे। We guys will meet in the next class. तब तक आपको क्या करना है, तब तक आपको मन लगा के पढ़ना है, अपने डाउट्स को मुझसे पूछना है, अपने नोट्स बनाने हैं, एनसीईआरटी रीड करनी है, क्वेश्चंस लगाने हैं, डीपीपी आएगी आप लोगों के पास में, डीपीपी सॉल्व करनी है, डीपीपी के क्वेश्चंस नहीं हो तो उसका वीडियो सोल्यूशन देखना है, और, और, और मेरा इंतजार करना है भाई, अगले लेक्चर में भी तो मिलना है हम लोगों को, और उस लेक्चर में हम इस चैप्टर को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो we guys will meet in the next class. Till then thank you and have a very happy learning. बढ़िया स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खुश रहिए, खाते पीते रहिए और मन लगा के पढ़ते रहिए। See you there. Till then thank you and have a very happy learning.